हे दोस्तों, मैं Chirag एक और टॉपिक के साथ। तो आज हम कवर कर रहे हैं Auditing का टॉपिक, जिसका पहला पार्ट है आपका इंट्रोडक्शन का, फीचर्स का, ऑब्जेक्टिव का, इसके प्रिंसिपल्स का यानी फंक्शंस ऑफ ऑडिट का, और लास्ट में जो आएगा वो बेनिफिट और लिमिटेशन का पार्ट आपका आ जाएगा। अब देखिए इसके अलावा और भी टॉपिक होते हैं, जैसे जब भी आप क्या करोगे Accounting एंड Auditing यूनिट में जाओगे और उसमें आपको Auditing का क्या दिखेगा, टॉपिक दिखेगा, उसमें आपको इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल ऑडिट दिख जाएगी, जिसे जनरली आप स्टेचुटरी ऑडिट भी बोल सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ मुझे आपको इंटरनल ऑडिट भी बतानी पड़ेगी, क्योंकि जनरली आप दो टाइप से बोल सकते हो, इंटरनल होती है और स्टेचुटरी होती है। देखिए टाइप्स ऑफ ऑडिट बहुत सारे हो सकते हैं, टैक्स ऑडिट भी होती है, कंटीन्यूअस ऑडिट भी होती है। इसके अलावा जो रिसेंट ट्रेंड इन Auditing का पार्ट आपका आ रहा है जो कि आपके कोर्स में है, जैसे management audit, energy, environmental, system audit हो गया, सेफ्टी ऑडिट हो गया, वो जनरली मैं सारा पार्ट आपको कवर कराऊंगा, लेकिन जो रेलिवेंट है वही कवर करेंगे। जैसे आपको दे रखा है वाउचिंग, वेरिफिकेशन, वैल्यूएशन, एसेट्स और लाइबिलिटी का, वही कवर करेंगे। आपको दे रखा है कॉस्ट ऑडिट, ऑडिट रिपोर्ट, वही कवर करेंगे। क्योंकि जब भी आप क्या कर, करते हैं, अगर आपने सिलेबस देखा तो आपको पता है कि जून 19 में जैसे ही ऐड हुआ था तो उसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन आया स्टेचुटरी ऑडिटर से रिलेटेड। जब दिसंबर 19 देखेंगे तो टोटल मिला के अकाउंट एंड Auditing के 9 क्वेश्चन थे, 9 में से आपके जो 4 थे वो Auditing से रिलेटेड थे। तो देखिए एक बार कम आया, एक बार ज़्यादा आया, तो आगे हम नहीं बोल सकते हैं कि कैसे आएगा, ज़्यादा भी आ सकता है, कम भी आ सकता है, क्योंकि Accounting एंड Auditing बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ी यूनिट है, उसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं, इसलिए एक एक करके हम जितना है रेलिवेंट वो कवर कर लेंगे। अब देखिए आगे का पार्ट स्टार्ट करने से पहले कर लेते हैं अनअकैडमी की बात। देखिए अनअकैडमी लेकर आया Revise India for NTA UGC NET 2021, fifth April से स्टार्ट है। इसमें टॉप टीचर्स द्वारा कंप्लीट रिवीजन आपको प्रोवाइड कराया जाएगा एब्सोल्युटली फ्री। 12 डेज का ये सेशन होगा, टोटल मिला के 200 प्लस सेशंस होंगे, 33 एडुकेटर होंगे। आप देखिए देख सकते हैं कि इसमें पेपर 1 और पेपर 2 से रिलेटेड पूरी की पूरी 10 यूनिट्स कवर की जाएगी, जिसमें रिवीजन भी होगा और एमसीक्यू सेशंस भी होंगे। 21 सब्जेक्ट होंगे, तो आगे की स्लाइड में इसके सब्जेक्ट्स बता देता हूँ। पेपर 1 तो होगा ही कॉमन, इसके अलावा देखिए आपके स्पेसिफिक सब्जेक्ट से रिलेटेड जैसे commerce, English, history, Hindi, education, geography, इसी तरीके से इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट, संस्कृत, लॉ, पंजाबी, इस तरीके से जो भी आपके स्पेसिफिक सब्जेक्ट हैं उनसे रिलेटेड भी सेशंस होंगे, एमसीक्यूज का पार्ट भी कवर होगा। तो अभी एनरोल कर सकते हैं, लिंक आपको क्या दे रखा है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसी तरीके से अनअकैडमी की तरफ से आपके लिए एक और बेनिफिट है। देखिए अनअकैडमी लेकर आया चैंपियनशिप फ्री मॉक टेस्ट, जहां पर आप अपने जेआरएफ के ड्रीम को अचीव कर सकते हैं। देखिए हर Saturday paper 1, commerce, geography, Hindi, English, इनसे related free mock test cover होंगे। तो आप देख सकते हैं आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और फ्री में आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो रजिस्टर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसी तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि अगर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के थ्रू रिवीजन करना है तो ये भी आप रिवाइज कर सकते हैं अनअकैडमी के थ्रू। फोर्टीन अप्रैल से बैचेस स्टार्ट है, किसका है, पेपर 1 और कंप्यूटर साइंस का है। आप एडुकेटर देख सकते हैं, वोडनाला, शिवालिंगम, प्रियंका चैटर्जी, निहारिका भक्तानी, ये आपको पेपर 1 और कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड रिवीजन प्रोवाइड कराएंगे। वैसे ही सोशोलॉजी का पार्ट भी है, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं रिवीजन हो रहा है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के थ्रू। फोर्टीन अप्रैल से बैच स्टार्ट है। इसी तरीके से मैनेजमेंट का पार्ट भी है, तो यहाँ पर भी रिवीजन हो रहा है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के थ्रू। इन बैचेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप एनरोल कर सकते हैं। और देखिए याद रखिए, अगर आप प्लस से आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं और टेन परसेंट ऑफ चाहते हैं तो Chirag N T A referral code का जरूर यूज़ कर लेना, तब जाके ये आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। अब चलते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ। तो सबसे पहले क्या देख रहे हैं आज के पार्ट में, इंट्रोडक्शन का पार्ट, जिसमें हम देखेंगे इवोल्यूशन ऑफ Auditing. देखिए अब आपको ऑडिट का मतलब तो पता ही है, जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं, अंकेक्षण। इसको आप तीन शब्दों में ये भी बोल सकते हो, खातों की जांच, या इंग्लिश में क्या बोल सकते हो, वेरिफिकेशन ऑफ अकाउंट। लेकिन अगर आप इसको एलेबोरेट करते हो, एक्सप्लेन करते हो, तो जनरली क्या हो सकता है, बुक्स ऑफ अकाउंट, जिसको आप क्या कर रहे हो, सिस्टमेटिकली और इंडिपेंडेंटली एग्जामिन करवा रहे हो, जिसके थ्रू फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो भी आपके, उसकी जो भी फाइनेंशियल पोजीशन हो गई, या बोल सकते हैं बिजनेस के जो भी रिजल्ट है उसका ट्रू एंड फेयर व्यू दिख रहा है। अभी देखिए मैंने क्या बोला, आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट, तो बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या आएगा, उसमें आएगा जनरली आपका statement of P and L, balance sheet आ गया, क्योंकि मैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि कंपनी को ऑडिट करवाना कंपलसरी है। तो मोस्टली क्या है, जब भी हम बोलते हैं तो कॉमन वर्ड बोलते हैं, तो उस हिसाब से हमने क्या बोला कि कंपनीज को ऑडिट कराना कंपलसरी है, तो उस केसेस में क्या कराएगी, वो क्या करवाएगी चेक ऑडिटर से, जनरली क्या करवाएगी, बुक्स ऑफ अकाउंट। उसमें क्या आएगा, statement of P and L, balance sheet, cash flow statement, statement of change in equity, notes to account. Generally ये होते हैं। आपने मेरे से आई ए एस और I F R S पढ़े थे जनरली, इंड ए एस और I F R S, तो उसमें मैंने आपको बता दिए थे क्या क्या होते हैं। और वैसे भी आपको पता ही है, जब आपने मुझसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस भी पढ़ा था, तो क्या क्या जनरली कंपनी से रिलेटेड अकाउंट मेंटेन करने होते हैं। तो बुक्स ऑफ अकाउंट को जनरली क्या कर रहे हो आप सिस्टमेटिकली, क्योंकि देखिए एक होता है ऑडिट, ऑडिट का मतलब क्या होता है, मैंने बताया अकाउंट्स का वेरिफिकेशन, या एक तरीके से क्या बोल रहे हो, उसको वाउच कर रहे हो, उसको एग्जामिन करवा रहे हो। Auditing का मतलब क्या हो गया, वो एक पर्टिकुलर प्रोसीजर हो गया, एक पर्टिकुलर क्या कर रहे हो आप, प्रोसेस फॉलो कर रहे हो। जैसे मैंने कॉस्टिंग बोला तो मैंने क्या बताया, कॉस्ट को कैलकुलेट करने का प्रोसेस, तरीका। वैसे Auditing क्या है, एक पर्टिकुलर प्रोसीजर के थ्रू होगा, ये नहीं कि बस अकाउंट देखा और चेक हो गया। लास्ट में जाके क्या करनी पड़ती है, रिपोर्ट भी देनी पड़ती है। तो आपको पता है कि पूरे पर्टिकुलर ऑडिट प्रोग्राम्स को फॉलो करना पड़ता है, पर्टिकुलर वर्किंग पेपर जो भी है वो मेंटेन करने पड़ते हैं, जो भी लास्ट में जाके फिर रिपोर्ट देनी पड़ती है। तो एक पूरा प्रोसीजर होता है, तो सिस्टमेटिक हो गया। और इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन का मतलब क्या हो गया, आपको मैंने बताया कि कंपनीज को ऑडिट कराना कंपलसरी है, तो जनरली वो किससे कराएगी, जैसे मैं स्टेचुटरी ऑडिट की बात कर रहा हूँ तो किससे कराएगी, सीए से। तो आपको पता है कि उसके लिए I C A I, institute of chartered accountant of India है, जो कि एक तरीके से क्या करता है, क्वालिफाइड चार्टेड अकाउंटेंट निकाल के देता है, प्रोड्यूस करके देता है, आपको पता है। फिर वो धीरे धीरे क्या करके करते हैं, या तो फर्म के फॉर्म में होते हैं या इंडिविजुअल ऑडिटर के फॉर्म में होते हैं। आपको पता है कि जब मैं टर्म बताऊंगा ऑडिटर की तो आपको पता चल जाएगा कि कितने पीरियड के लिए क्या होते हैं वो फर्म में या कंपनी में एक तरीके से ऑडिट की टर्म के लिए होते हैं, वो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं सिस्टमेटिक और इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन हो रहा है किसका, बुक्स ऑफ अकाउंट का, जिसके थ्रू जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो बिजनेस की क्या दिखा रहे हैं, ट्रू एंड फेयर व्यू दिखा रहे हैं, फाइनेंशियल पोजीशन बिल्कुल अच्छी दिखा रहे हैं, उसमें कोई भी मैनिपुलेशन का पार्ट नहीं है, उसमें कोई भी फ्रॉड नहीं है। अगर मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू बताऊं, अगर आप खुद ही अकाउंटेंट हो किसी फर्म के और आप ही वेरीफाई कर रहे हो, आप ही वाउचिंग कर रहे हो, आप ही चेक कर रहे हो, तो वो गलत हो जाएगा, वो बायसनेस वाला पार्ट हो जाएगा, क्योंकि उसमें फ्रॉड के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। आप अकाउंट को मैनिपुलेट कर सकते हो, आप मिस अप्रोप्रिएट कर सकते हो कंपनी के फंड का, आप कैश की चोरी कर सकते हो, ऐसा हो सकता है। मैंने बोल दिया अकाउंटेंट हो, ऐसा हो सकता है। क्या पता ओनर ने आपको बोला कि अकाउंट्स को अलग दिखाओ, तो आप जानबूझ के जो स्टॉक है उसकी वैल्यू ज़्यादा दिखा रहे हो, तो आप एक तरीके से विंडो ड्रेसिंग कर रहे हो। विंडो ड्रेसिंग का मतलब क्या होता है, आप किसी घर पे जाते हो, बाहर देखते हो यार मस्त कलर हो रहा है, लेकिन जब अंदर जाते हो तो पता चलता है कि उसकी गई हालत, यानी उसकी पूरी हालत क्या है, बिगड़ी हुई है। कहने का मतलब उल्टे सीधी जगह सारा सामान रखा हुआ है, तो आप देख सकते हो अंदर पोजीशन सही नहीं है लेकिन बाहर से अच्छा दिख रहा है। वैसे हम क्या बोल सकते हैं, कंपनी की जो बैलेंस शीट देखोगे, पी एन एल देखोगे, वो बाहर से तो अच्छा दिख रहा है लेकिन अंदर से पता चला एक्चुअल में है ही नहीं। एसेट की बात कर रहे हो, एसेट दिख ही नहीं रही, ठीक है, रियल में। अगर आप स्टॉक देख रहे हो तो स्टॉक वैल्यूड किया हुआ है एक तरीके से, या स्टॉक हम बोल सकते हैं कि कम वैल्यूड किया हुआ है, ज़्यादा वैल्यूड किया है, लेकिन एक्चुअल में देखा तो इतना है ही नहीं, ओवर वैल्यूड, अंडर वैल्यूड, जैसे भी आपने किया है, तो जान पूछ के आपने क्या कर रखा है, मैनिपुलेट कर रखा है, ताकि जो एक्सटर्नल यूजर है, इसका मतलब जो भी क्या हो गए, स्टेक होल्डर्स हो गए, शेयर होल्डर्स हो गए, हम बोल सकते हैं बैंक हो गए, सप्लायर जो आपको गुड्स प्रोवाइड करते हैं, डेबेंचर होल्डर जिन्होंने एक तरीके से आपको फंड प्रोवाइड करा है, या बैंक जिन्होंने आपको लोन प्रोवाइड किया है, तो उनको इन्फॉर्मेशन सही पता नहीं चलेगी। तो जब भी इन्फॉर्मेशन सही पता करनी है तो उसके लिए एक बाहर थर्ड पार्टी से क्या करवाना पड़ता है, आपको वेरीफाई करवाना पड़ता है अकाउंट्स को, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, एक ऑडिटर, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोल रखा है। अब ओरिजिनेशन पे भी जाएंगे कैसे, लेकिन मैंने आपको हल्का सा एक्सप्लेन कर दिया। तो यहाँ पे बोला the term audit is derived from the Latin term audire which means to hear, सुनना, ठीक है। जैसे देखिए आशिकी टू में श्रद्धा कपूर ने उसको बोला था, जो हीरो है ना, नाम भूल गया मैं, उसको क्या बोला था, सुन रहा है ना तू, रो रही हूँ मैं, जनरली ये बोला था। वैसे क्या कर रहे हो आप भी मेरी सुन रहे हो, उसी बेसिस पे आप मुझको एग्जामिन कर रहे हो, चेक कर रहे हो। तो यहाँ पे ऑर्डर का मतलब क्या है, टू here. तो ये बोल रहा है कि एंशिएंट टाइम में क्या था, यानी इजिप्ट में, ग्रीस में या रोमन एम्पायर की बात कर रहे हो, तो उस वक्त आपको पता है कि किंग्स ही होते थे, राजा ही होते थे। तो गवर्नमेंट के फंड की जो भी Accounting होती थी वो कौन करता था, स्किल्ड अकाउंटेंट करता था। तो उसने Accounting कर ली। फिर देखिए जो गवर्नमेंट है उससे रिलेटेड क्या होता था, एक जुडिशरी फंक्शनरी होता था। जुडिशरी फंक्शनरी, राजा से रिलेटेड जो भी एक पर्सन हो गया जिसको अपॉइंट कर दिया गया, उसको जनरली आप ऑडिटर बोलते थे। क्या बोलते थे, ऑडिटर। तो जो स्किल्ड अकाउंटेंट है वो इसके पास अपनी रिपोर्ट लेके गया और उनको सुनाता था। स्किल्ड अकाउंटेंट इनको क्या करता था, सुनाता था, और ये सुनते थे। तो ये जुडिशरी फंक्शनरी जो भी है वो सुनते थे, इसलिए जनरली इनका नाम क्या पड़ गया, ऑडिटर। क्योंकि ऑर्डर का मतलब क्या होता है, टू here. तो ये सुनते थे जुडिशरी फंक्शनरी, और इनको क्या बोला गया, ऑडिटर बोला गया। इसके बेसिस पे जो ये जुडिशरी फंक्शनरी है उनके जो ऑडिटर है वो अपना वर्डिक्ट देते थे कि जनरली जो भी अकाउंट है गवर्नमेंट के, यानी फंड है, वो ढंग से अलोकेट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, यानी यूज़ हो रहा है या मिसयूज हो रहा है, वो ये बता देते थे। तो स्किल्ड अकाउंटेंट की बात ये सुनते थे, उसके बेसिस पे ये अपना वर्डिक्ट दे देते। तभी इन्हें जनरली क्या बोला जाता था, ऑडिटर बोला जाता था। तो ये बोल रहा है in early days a person use to listen to accounts read over by an accountant. तो देखिए अकाउंटेंट क्या कर रहा है, अकाउंट्स को रीड कर रहा है in order to check them. तो वो पर्सन क्या करता था, इनको चेक करता था, किनको, अकाउंटेंट को। He was known as auditor. तो इसका मतलब क्या हो गया, वही जुडिशरी फंक्शनरी जो सामने वाले को चेक कर रही है।
Auditing is as, is as old as accounting and there are signs of its existence in all ancient culture such as Mesopotamia, Greece, Egypt, Rome, UK and India. अब देखिए इंडिया में भी है। इंडिया में जनरली क्या बोल रहा है, कहाँ पे दिख रहा है आपको? Arthashastra by Kautilya, detailed rules for accounting and auditing of public finances. तो बोल रहा है पब्लिक फाइनेंस से रिलेटेड Accounting और Auditing के डिटेल्ड रूल्स वो किस में कवर किए गए हैं? कौटिल्य ने। कौटिल्य नाम से एक प्रोफेसर था, ये मान के चलिए, उसने अर्थशास्त्र नाम से अपनी बुक जो भी है उसमें ये बता रखा है सारे के सारे डिटेल्ड रूल्स Accounting के और Auditing के। अब देखिए जो मैं और ओरिजिनेशन बता रहा हूँ वो इतना ज़्यादा नेसेसरी नहीं है, लेकिन फिर भी आप देख लीजिए क्योंकि थोड़ा सा आपको आना चाहिए। लेकिन मैं इतना ज़्यादा कंपेटेबल नहीं मानता जो मैं आपको पर्टिकुलर पार्ट अभी बता रहा हूँ, तो दो चार मिनट लगेंगे लेकिन आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ जाएगा। देखिए 1494 में एक तरीके से न्यू रिवोल्यूशन हुआ। लुकास पैसियोली आप जानते हो, जो कि आपने इलेवंथ में ही पढ़ा था, तो आपको पता है कि वो double entry double entry system जिसने क्या करी थी, इन्वेंट की थी, वो किसने करी थी? लुकास पैसियोली ने। इटली में रहता था वो, वेनिस सिटी में, आपको पता है। तो उसके बाद जनरली आप देख सकते हो उस वक्त तो Accounting का सिस्टम एक तरीके से प्रॉपरली धीरे धीरे फॉलो होने लग गया, डेबिट क्रेडिट सिस्टम जो भी आप जानते हो। उसके बाद 1844 में आप बोल सकते हो प्रॉपर रिवोल्यूशन हुआ, जिसमें हम बोल सकते हैं कि ऑडिट को एक तरीके से लीगलाइज कर दिया गया। वो किसने करा? इंग्लैंड ने। ठीक है, इंग्लैंड ने। उन्होंने अपने कंपनीज एक्ट में क्या कर दिया, बैलेंस शीट को प्रिपेयर करना चालू कर दिया और साथ में Auditing को भी लीगलाइज कर दिया। इसका मतलब उनके अकाउंट्स को, जो भी कंपनीज है उनके अकाउंट्स को क्या किया जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा, चेक किया जाएगा। किसके थ्रू? एक ऑडिटर के थ्रू। अब देखिए उसकी क्वालिफिकेशन नहीं बताई इन्होंने, ये गलती कर दी 1844 में। अब इसका मतलब कोई भी पर्सन हो सकता है, चाहे वो अकाउंटेंट नहीं भी हो, लेकिन उसको किसकी हेल्प लेनी पड़ेगी? अकाउंटेंट की हेल्प लेनी पड़ेगी। जैसे मैं अकाउंटेंट नहीं हूँ, मुझे अकाउंटेंट की हेल्प लेनी पड़ेगी ताकि मैं ऑडिट कर सकूँ किसी भी कंपनी की। तो कोई भी वो ऑडिटर हो सकता था, तो यहाँ पे गड़बड़ी हो गई, ठीक है। लेकिन उसके बाद देखिए 1880 में जैसे हमारे पे आई सी ए आई है ना, institute of chartered accountant of India, वहाँ पे क्या है, institute of chartered accountant of England, I C A England, I C A E बोल देता हूँ मैं और क्या। तो आपको पता है 1880 में जनरली क्या लेके आ गया वो, एक तरीके से क्वालिफाइड अकाउंटेंट और ऑडिटर से रिलेटेड क्वालिफिकेशन लेके आ गया कि उनके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और उनको उन्होंने प्रोड्यूस करना चालू कर दिया। जैसे अपने यहाँ पे क्या होता है, एग्जाम्स होते हैं institute of chartered accountant of India द्वारा, जिसके थ्रू सी ए बन के निकलते हैं, वैसे वहाँ पे क्या है, क्वालिफाइड अकाउंटेंट और ऑडिटर निकलने लग गए। तो एक तरीके से क्वालिफिकेशन पता चल गई। अब इंडिया में जनरली जो आया वो कब आया? देखिए इंडिया में शुरुआत तो वैसे हम बोल सकते हैं कि Accounting की एक प्रॉपर प्रोसेस की शुरुआत जो आज के टर्म के अकॉर्डिंग है वो कंपनीज एक्ट 1866 में हुई थी, एटीन, अट्ठारह सौ छियासठ, एटीन सिक्सटी सिक्स में हुई थी। लेकिन जो असल शुरुआत बोल रहे हैं Auditing की वो कब से हुई थी? 1 अप्रैल 1914 से। क्योंकि आपको पता है कि कंपनीज एक्ट 1913 था। जैसे मैंने बोला पहले कंपनीज एक्ट 1866 था, वैसे उससे उसके बाद क्या है कंपनीज एक्ट 1913। आपको पता है अमेंडमेंट होते रहते हैं, जैसे अभी क्या चल रहा है कंपनीज एक्ट 2013, 1913 के बाद क्या था, 1956, फिर बीच में कोई आया होगा शायद 2000 था, फिर 2013 आया। इस तरीके से आप देख सकते हैं धीरे धीरे करके क्या हुए, अमेंडमेंट होते गए। तो ये बोल रहा है कि 1 अप्रैल 1914 से ये बोल दिया गया कि कंपनीज़ के लिए ऑडिट कराना कंपलसरी है, हर साल उन्हें क्या करना पड़ेगा, यानी हर साल उन्हें कंपनीज़ को ऑडिट करवाना होगा। और बीच में आपको पता है कि जैसे ये आई सी ए ई था इंग्लैंड का, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टेड अकाउंटेंट, वैसे बीच में क्या क्रिएट हो गया, institute of chartered accountant of India create हो गया, जिसमें जनरली क्या होता है, क्वालिफाइड चार्टेड अकाउंटेंट निकल के आते हैं, जो कि क्या करते हैं, कंपनीज की ऑडिट करते हैं, आपको ये भी पता है। तो इससे रिलेटेड जो एक्ट है वो क्या कहलाता है, chartered accountant act 1949, chartered accountant act 1949। तो इस तरीके से आपको मैंने हल्का सा क्या बता दिया, ओरिजिनेशन का पार्ट बता दिया, वो देख सकते हैं। अब यहाँ पे ये बोल रहा है it is an examination of accounts to ascertain whether the financial statement give a true and fair view of financial position and profit और लॉस ऑफ the business. मैंने आपको बताया कि अकाउंट्स को एक तरीके से क्या कर रहे हो, एग्जामिन कर रहे हो, जिसके थ्रू जो कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, जिसमें बुक्स ऑफ अकाउंट्स ये सारी आ जाती है, वो क्या दिखा रही है, ट्रू एंड फेयर व्यू दिखा रही है। क्या, कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन की, इसका मतलब बैलेंस शीट की, और कंपनी के स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल मतलब कंपनी के ऑपरेटिंग रिजल्ट की, कि प्रॉफिट या लॉस सही आया या नहीं आया। Audit is perform to ascertain the validity and reliability of information. Information मतलब क्या हुआ, जो भी अकाउंट्स प्रोवाइड किए हैं ऑडिटर को, किसके द्वारा, कंपनी द्वारा, उसकी वैलिडिटी देखना और उसकी रिलायबिलिटी देखना कि वो भरोसे लायक है या नहीं है। तो उस बेसिस पे वो क्या करेगा, वो सामने वाले से क्या मांगेगा, डॉक्यूमेंट मांगेगा, सारे बुक्स ऑफ अकाउंट के रिकॉर्ड मांगेगा, वाउचर्स मांगेगा। उसके बेसिस पे क्या करेगा, वो चेक करेगा और देखेगा कि जो बैलेंस शीट बनाई गई है, स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल बनाए गए हैं, वो सही बनाए गए हैं नहीं बनाए गए। सिंपल सी बात। Examination of books of account with supporting vouchers and documents in order to detect and prevent error and fraud is the main function of auditing. अभी देखिए मैं आपको Auditing के ऑब्जेक्टिव बताऊंगा। एक होता है मेन और एक होता है सेकेंडरी। मेन के, मेन को आप प्राइमरी भी बोल सकते हो, सेकेंडरी की जगह सब्सिडरी भी बोल सकते हो, एक ही बात है। तो मेन Auditing का ऑब्जेक्टिव क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ट्रू एंड फेयर व्यू देखना सबसे पहले तो ये। लेकिन मेन के साथ क्या आता है, वो भी आ जाता है, सेकेंडरी भी आ जाता है। तो सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव में क्या हो गया, जैसे आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करोगे और ट्रू एंड फेयर व्यू देखना चाहोगे तो कंपनीज की बहुत सारी परतें निकलती जाएगी, यानी पता चलता जाएगा कि क्या फ्रॉड किए गए हैं, क्या एरर किए गए हैं। कुछ आपका पता करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन जनरली आपको धीरे धीरे करके पता चलते जाएंगे। तो एक तरीके से क्या करना, डिटेक्ट करना और प्रिवेंट करना, उनको रोकना आपका काम है। The goal of an audit is to express an opinion on the financial और नॉन फाइनेंशियल एरियाज। तो देखिए यहाँ पे बोल दिया कि फाइनेंशियल ऑडिट तो आपने देखी होगी, स्टैट्यूटरी ऑडिट होती है जो कि कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं अगली वीडियोज में आपको सेक्शंस बताऊंगा 138 से लेके 148, 139 से 148 तो स्टैट्यूटरी ऑडिट से रिलेटेड यानी ऑडिटर से रिलेटेड पार्ट आपके आ जाएंगे, और जो 138 है वो इंटरनल ऑडिट का पार्ट आएगा, मैं आपको बताऊंगा। वैसे एक टैक्स ऑडिट होती है जो कि इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग होती है, ठीक इस तरीके से आपके पार्ट आ जाते हैं। तो आपको बोल रहा है कि फाइनेंशियल जो भी ऑडिट है उससे रिलेटेड ओपिनियन देने हैं। ओपिनियन का मतलब क्या होता है, जो भी रिपोर्ट होगी ऑडिट की वो जनरली दो टाइप की होती है, एक तो क्लीन रिपोर्ट बोलते हैं जिसको अनक्वालिफाइड रिपोर्ट बोलते हैं, और एक होती है क्वालिफाइड रिपोर्ट। याद रखना, तो यहाँ पे उसमें ओपिनियन होती है। ओपिनियन क्या होती है? या तो आप क्वालिफाइड ओपिनियन दे सकते हो, या आप क्या दे रहे हो, डिस्क्लेमर ओपिनियन दे रहे हो, या आप अनक्वालिफाइड ओपिनियन दे रहे हो। इस तरीके से ओपिनियन आपकी होती है। तो वह आगे आपको समझ में आ जाएगा किस टाइप की ओपिनियंस होती है और किस टाइप की रिपोर्ट होती है जब हम ऑडिट रिपोर्ट का पार्ट पढ़ेंगे। वैसे बोल रहा है कि आजकल नॉन फाइनेंशियल एरिया से रिलेटेड भी ऑडिट होने लग गई है, उस पर भी ओपिनियन आने लग गई है। जैसे आपके रिसेंट ट्रेंड्स इन Auditing नाम से टॉपिक है, आपको पता है, यानी यूनिट में मैनेजमेंट ऑडिट आ गई, उसमें एनर्जी ऑडिट आ गई, एनवायरमेंटल ऑडिट आ गई, सिस्टम ऑडिट आ गई, सेफ्टी ऑडिट आ गई। तो ये एक तरीके से नॉन फाइनेंशियल एरिया है। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि ट्रेडिशनली जो ऑडिट है पहले किससे एसोसिएटेड होती थी, फाइनेंशियल सिस्टम से और फाइनेंशियल रिकॉर्ड मेंटेन करने से रिलेटेड। लेकिन रिसेंटली आजकल नॉन फाइनेंशियल सब्जेक्ट पे भी ऑडिट होने लग गई है, जैसे safety, security audit, information system audit, performance audit, environmental audit, इस तरीके से बहुत सारी ऑडिट होने लग गई है। अब कुछ डेफिनेशन के बाद दे रखे हैं, मैंने ज़्यादा कवर नहीं करे। अगर आपको ज़्यादा देखने हैं तो गूगल पे सर्च कीजिए डेफिनेशन ऑफ ऑडिट, बहुत सारी मिल जाएगी। तो मुझे लगा कि इतना ज़्यादा कवर करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि असर्शन रीजनिंग का जब भी पार्ट आता है तो आपको वैसे ही पता चल जाता है Auditing का मतलब क्या होता है। और हाँ, अगर मैंने आपको जो ओरिजिनेशन का पार्ट बताया है, अगर आपको चाहिए तो मैं फ़ोटो आपको दे दूंगा। जनरली देखिए क्या है कि बी कॉम की बुक होती है ना, उसमें ये कवर होता है। जैसे हमारे यहाँ राजस्थान में तो बी कॉम थर्ड ईयर की बुक है, Auditing एंड मैनेजमेंट Accounting, उसमें जनरली कवर हो जाता है। तो थियोरेटिकली अगर आपको ओरिजिन देखना है तो उसमें देख सकते हैं। हम तो क्या करते हैं, पर्टिकुलर देखते रहते हैं, चेक करते रहते हैं, इसलिए हमें मिलते रहते हैं बहुत सारे कंटेंट। तो आप भी चेक करोगे आपको बहुत सारा कंटेंट मिल सकता है। यहाँ पे बोला लॉरेंस आर डिक्सी, उसने क्या बोला, an audit is an examination of accounting record, accounting record का examination undertaken with a view to establishing whether they correctly and completely reflect the transaction to which they purport to relate. इसका मतलब देखिए, किसी कंपनी ने Accounting की, ऑडिटर आया, उसने Accounting रिकॉर्ड को एग्जामिन किया, उसने देखा कि जो Accounting रिकॉर्ड हमने लिए हैं और हमने जिसको चेक कर रहे हैं वो करेक्टली और कम्प्लीटली रिफ्लेक्ट कर रहे हैं ट्रांजेक्शन जो हम चाहते हैं या जो हमें लग रहा है कि सही है। तो हमें क्या लग रहा है कि सामने वाले ने क्या कर दिया, मैनिपुलेट कर दिया है, तो हम अपनी रिपोर्ट में उस हिसाब से क्या कर देंगे, ओपिनियन दे देंगे। तो लॉरेंस आर डिक्सी ने ये बताया कि ऑडिट क्या है, Accounting रिकॉर्ड को एग्जामिन करना और जैसा हम चाहते हैं वैसे वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, जो भी ट्रांजेक्शन हमें दिए गए हैं, ठीक है, या जो भी इन्फॉर्मेशन हमें दी गई है उसके अकॉर्डिंग जो भी ट्रांजेक्शन है वैसे रिफ्लेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। फिर देखिए Institute of Chartered Accountants of India ने क्या बताया, Auditing is defined as a systematic and independent examination of data. आपको पता है एक पर्टिकुलर प्रोसीजर का फॉलो होगा तब जाके ऑडिट रिपोर्ट निकल के आएगी, ठीक है। तो ये बोल रहा है systematic and independent examination of data, statements, records, operation and performance of an enterprise for a stated purpose. तो हम सामने वाले से क्या मांग सकते हैं, वो डॉक्यूमेंट मांग लेंगे जो भी Accounting से रिलेटेड है, वाउचर्स मांग लेंगे जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, चेक करेंगे अकाउंट्स को। In any auditing situation, the auditor perceives and recognizes the proposition before him for examination, collect evidence, evaluate the same, and on the basis formulate his judgment which is communicated through his audit report. तो ये बोल रहा है कि वो क्या करेगा, एक तरीके से जो भी प्रपोजिशन है, मतलब जो भी पहले आने वाले क्राइटेरिया उनको चेक करेगा, एग्जामिनेशन करेगा कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स जब भी हम मेंटेन, सामने वाली कंपनी मेंटेन कर रही है तो उससे रिलेटेड उनसे हम हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट मांगने हैं, क्या क्या वाउचर्स लेने हैं, वो कलेक्ट करेंगे एविडेंस, उसके बाद उसको एवोल्यूट करेंगे और उसके बेसिस पे अपनी जजमेंट देंगे किसमें, ऑडिट रिपोर्ट में, उसके थ्रू कम्युनिकेट कर देंगे। तो आपको पता है कि इसमें भी जब कभी कभी क्या होता है, ऑडिटर क्या करता है, पैसे खा लेता है, जनरली हो जाता है। देखिए वो बहुत दिक्कत का पार्ट है, वो तो क्या है, भ्रष्टाचार का पार्ट है, उसको हम कुछ नहीं कर सकते हैं। वो एक तरीके से क्या है, आपके मन ललचाने का पार्ट है। अगर आप मेरे को क्या बोलोगे कि मैं आपको ट्वेंटी थाउजेंड देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है, और ये मेरा पर्टिकुलर काम कर लो जो कि आधे घंटे का है, तो आपका भी मन क्या हो जाएगा, थोड़ा सा वो हो जाएगा कि यार बीस हज़ार रुपये दे रहा है आधे घंटे के लिए और इलीगल काम है, चलो एक बार कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो चलता है इंडिया में, क्या कर सकते हैं, लेकिन अब जो हम थ्योरेटिकल रूल है उसके हिसाब से हमें देखना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, meaning of an audit contains an intelligent and critical examination of books of accounts of business. It is done by an independent qualified person. एक इंटेलिजेंट और क्रिटिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए बुक्स ऑफ अकाउंट का। ये डन किसके थ्रू किया जाना चाहिए, इंडिपेंडेंट क्वालिफाइड पर्सन के through. It is done with the help of vouchers, document, information, explanation received from the clients. ठीक है, ये तो बोल रहा है कि क्लाइंट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन, क्लाइंट से हमने इन्फॉर्मेशन ली, वाउचर्स की, डॉक्यूमेंट की। आपको पता है कि जैसे देखिए मान के चलिए अगर मैं बोल रहा हूँ कि हमें किसी पार्टी से क्या हुआ, कैश मिला, तो उससे रिलेटेड रिसिप्ट देखेंगे। इसी तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि चेक मिला तो उस चेक को बैंक में जमा कराया गया है तो बैंक से रिलेटेड स्टेटमेंट देखेंगे। वो सारी इन्फॉर्मेशन हमें पता रहनी चाहिए। The auditor satisfy himself with the authenticity, authenticity of financial accounts prepared for a particular period. तो जो कंपनी ने फाइनेंशियल अकाउंट बनाए हैं उसकी ऑथेंटिसिटी वो चेक कर लेगा कि प्रॉपर बनाए हैं नहीं बनाए। और हाँ, जो मैंने आपको बताया भ्रष्टाचार, ये देखिए वो तो ओपिनियन है, आप देखोगे कि आजकल यही पर्टिकुलर पार्ट होता है, लेकिन बाद में उसका नतीजा तो बुरा ही होता है, तो वो तो आपके ऊपर है, करो या ना करो। देखिए यहाँ पे बोल रहा है फीचर्स ऑफ Auditing. अब इसको जल्दी जल्दी देख लेते हैं क्योंकि इसमें समझाने का कोई पार्ट ही नहीं है, ऊपर मैंने बता ही दिया। तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है systematic and scientific examination of books of accounts of business है। एक तरीके से प्रॉपर क्या करते हो आप, रिसर्च के through proper books of account को आइडेंटिफिकेशन करके उनके वाउचर्स, डॉक्यूमेंट सामने वाले क्लाइंट से मंगाते हो और उसके बेसिस पे क्या करते हो आप, अकाउंट्स को वेरीफाई करते हो। फिर आपको बोल दिया account is undertaken by an independent person और body of persons who are duly qualified for the job. तो आप बोल सकते हो कोई इंडिपेंडेंट ऑडिटर हो सकता है इंडिविजुअल, या कोई फॉर्म भी हो सकती है जिसमें मैक्सिमम क्या है, चार्टेड अकाउंटेंट होते हैं। देखिए जब भी हम क्या करेंगे वो ऑडिटर की क्वालिफिकेशन की बात करेंगे और ऑडिटर कौन-कौन से एक तरीके से ऑडिट के फॉर्म में यानी ऑडिट कंपनीज, कंपनीज में ऑडिट के लिए अपॉइंट हो सकते हैं, वो आपको क्या पता चलेगा अगले वीडियो में, मेरे हिसाब से अगले वीडियो में या उससे अगले वीडियो में पता चल जाएगा। ठीक, अब आपको दे रखा है third, audit is a verification of the result shown by P N L account and the state of affairs as shown by the balance sheet.
ये सबको ही पता है, अब इसमें क्या बताना। Fourth, audit is a critical review of the system of accounting and internal control. अब देखिए जब आप इंटरनल कंट्रोल की बात करते हो तो उसमें क्या आ जाता है, आपका इंटरनल चेक का पार्ट आ जाता है, इंटरनल चेक का पार्ट आ जाता है और इंटरनल ऑडिट का पार्ट आ जाता है। इंटरनल ऑडिट है ना, वैसे ज़रूरी नहीं कि सारी कंपनीज के लिए कंपलसरी है, लेकिन मैं बताऊंगा कि किस किस कंपनीज के लिए इंटरनल ऑडिट भी कंपलसरी है, कौन सी प्राइवेट कंपनी जिनके लिए इंटरनल ऑडिट कंपलसरी है वो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि मैं अलग से एक इंटरनल ऑडिट का पार्ट कवर करूंगा। इंटरनल चेक को ऐसे समझिए कि जैसे आप क्या करते हो, गुड्स को खरीदते हो या एसेट्स को खरीदते हो, सर्विसेज जो भी आप खरीदते हो लेते हो, उसके अलावा आप क्या करते हो, रिसिप्ट यानी बेचते हो, जो भी सर्विस बेच रहे हो या गुड्स बेच रहे हो, फिर उस पर जो रिसिप्ट पेमेंट जो भी पार्ट है उनको इंटरनली चेक करना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे बोल सकते हैं कि जैसे मानिए कैश रिसिप्ट है, क्योंकि जनरली कैश रिसिप्ट में एक ही एक्टिविटी नहीं होती, और भी ज़्यादा एक्टिविटी हो सकती है। मान के चलिए कि आपको कैश मिला, तो वो कैश मिला तो वो किसको मिला, कैशियर को मिला एक तरीके से, कैशियर ने कैश लिया और उसके बदले में क्या दे दी, रिसिप्ट दे दी, तो एक एक्टिविटी हो गई। फिर जनरली उस कैश को जो कैशियर है वो किसको दे देगा, यानी उसकी जो भी रिसिप्ट है एक तरीके से, जो ओरिजिनल कॉपी है, ओरिजिनल जो भी हम बोल सकता हूँ डॉक्यूमेंट है वो तो सामने वाले को दे दिया, और जो कॉपी है वो आपके पास पड़ी हुई है कंपनी के पास। अब कंपनी ने क्या कर दिया, वो बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन किए, तो उसके लिए अकाउंटेंट ने क्या करा, उसको रिकॉर्ड किया, ऐसा हो सकता है। इसी तरीके से जर्नलाइज, जर्नल का पार्ट मैंने बता दिया, रिकॉर्ड किया। इसी तरीके से लेजर का पार्ट भी आता है, लेजर में पोस्ट किया। इस तरीके से अलग-अलग एक्टिविटीज़ हो सकती है। तो आप बोल सकते हो कि सेगमेंट अलग-अलग हो सकते हैं और उसके लिए पर्सन को अलग-अलग रेस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है। मान के चलिए कैश में गड़बड़ हो गई तो कैशियर को लायबल ठहराया जा सकता है। बुक्स ऑफ अकाउंट रिकॉर्डिंग में गड़बड़ हो गई तो उस अकाउंटेंट को लायबल ठहराया जा सकता है। तो इंटरनल चेक में यही देखा जाता है कि कौन पर्सन क्या गड़बड़ कर सकता है, कैसे वो अकाउंट को मैनिपुलेट कर सकता है, कैसे वो कैश को मिस अप्रोप्रिएट कर सकता है, जान पूछ के उसका जो, अ, बिजनेस का कैश है उसको वो अपने बेनिफिट के लिए यूज़ कर सकता है। तो इंटरनल चेक के थ्रू वो पता चल जाता है कि कौन पर्सन रेस्पॉन्सिबल है। वैसे ही इंटरनल ऑडिट का पार्ट आपका आ गया, जो कि आपका डिटेल पार्ट आगे आ जाएगा। हल्का सा मैंने आपको पॉइंट बता दिया। फिर देखिए बोल रहा audit is done with the help of voucher, document, information, explanation, ये आपको पता ही है, जो कि सामने वाली कंपनी या अथॉरिटी से मिली है। Six, the auditor has to satisfy himself with authenticity of financial statement, ये ऊपर बताया था मैंने, and report that they exhibit a true and fair view of the state of affair of the concern. अगर वो सेटिस्फाइड नहीं होता तो उस केस में क्या करेगा, वो क्वालिफाइड रिपोर्ट दे देगा। देखिए एक तो मैंने बताया था क्लीन या अनक्वालिफाइड रिपोर्ट होती है जिसमें कुछ भी नहीं है गड़बड़, और एक क्या यानी कहने का मतलब अकाउंटिंग पॉलिसीज आपने ढंग से फॉलो किए हैं, जो भी पर्टिकुलर स्टेटमेंट बनाया है वो बिल्कुल ढंग से बनाया है, प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन किए हैं। लेकिन जहाँ पे क्वालिफाइड रिपोर्ट आ गई वहाँ पे वो बोल सकता है कि ये जनरली एडवर्स रिपोर्ट है, इसका मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरे ढंग से मेंटेन नहीं किए गए हैं। डिस्क्लेमर रिपोर्ट भी दे सकता है, जो कि आगे आपको पता चल जाएगा, ठीक है, जब ऑडिट रिपोर्ट का पार्ट आएगा।
तो ये बोल रहा है the auditor has to inspect, compare, check, review, scrutinise the voucher supporting the transaction. इसका मतलब क्या है, जो भी ट्रांजेक्शन्स हुए उसको सपोर्ट करने वाले वाउचर हैं उसको वो क्या करेगा, चेक करेगा, रिव्यू करेगा, स्क्रूटनाइज करेगा, जांचेगा, ढंग से परखेगा। And examine correspondence, minute books of shareholders, director, memorandum of association and article of association etcetera in order to establish correctness of the books of account. कि जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट बोले गए हैं, जो मेमोरेंडम में लिखा गया है, जो आर्टिकल्स में रूल से लिखे गए हैं, जो शेयर होल्डर्स की मिनट बुक में बताया गया है, वो प्रॉपर आपके जो भी ट्रांजेक्शन है उससे मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। ठीक है, अब आपका दे रखा है ऑब्जेक्टिव ऑफ Auditing. जो मैंने आपको बताया दो, दो जनरली Auditing के ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक तो मेन या प्राइमरी है और एक है सब्सिडरी या सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव। जब भी आपको याद नहीं हो तो मेन ऑब्जेक्टिव तो हमेशा ये देख लेना कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ट्रू एंड फेयर व्यू देखना है। तो उसमें हम क्या करेंगे, वही इंटरनल कंट्रोल चेक करेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट की एक्यूरेसी चेक करेंगे, ये सारा पार्ट आ जाएगा। लेकिन जब आप सब्सिडरी की बात करते हो तो उसमें क्या देखोगे कि जो भी फ्रॉड किए गए हैं उसको डिटेक्ट करना और प्रिवेंट करना, जो भी एरर किए गए हैं उसको डिटेक्ट करना और प्रिवेंट करना, जो भी ओवर अंडर वैल्यूएशन किया गया स्टॉक का उसको चेक करना, मतलब जो भी फ्रॉड और एरर हो रहा है उसको देखना। तो जब भी सब्सिडरी ऑब्जेक्टिव आते हैं वो अपने आप क्या होते हैं, मेन ऑब्जेक्टिव के कंपैरिजन में आ जाते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर आप मेन ऑब्जेक्टिव देख रहे हो तो अपने आप आपको सब्सिडरी ऑब्जेक्टिव भी दिखने लग जाएंगे। कहने का मतलब जैसे आप चेक कर रहे हो तो आपको अपने आप फ्रॉड पता चलते जाएंगे, अपने आप आपको एरर पता चलते जाएंगे, तो उसको आप डिटेक्ट करोगे और प्रिवेंट करने की कोशिश करोगे। यहाँ पे ये बोल रहा है the objective of Auditing are changing with the advancement of business techniques. Earlier it was only to check the correctness of receipt and payment. अब देखिए क्या हो गया, the objectives of Auditing have been classified under two heads, main या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव और दूसरा क्या हो गया सब्सिडरी या सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रखा है, मेन या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिट। अब देखिए इसमें क्या बोल रहा है, मेन ऑब्जेक्टिव को प्राइमरी ऑब्जेक्टिव बोला जाता है, जो कि मैंने ऊपर लिख ही दिया। यहाँ पे बोल रहा है कि सबसे पहला examine the system of internal check, मैंने आपको बताया था इंटरनल चेक। देखिए जब भी मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ तो इसका मतलब नहीं है कि सिर्फ एक ही पर्टिकुलर आप सोचिए। अगर आप दूसरा एग्जांपल सोचिए तो क्या सोच सकते हो कि अगर आपने गुड्स परचेज किया था तो उसका पेमेंट, अब उसके पेमेंट के लिए भी आप क्या कर सकते हो कि जनरली ऐसे बोला जा सकता है, मान लो चेक से पेमेंट कर रहे हो तो उस केस में क्या होगा, पेमेंट को पास करवाना पड़ेगा, चेक को प्रिपेयर करना पड़ेगा, उसके बाद चेक को क्या है एग्जामिन का प्रोसीजर भी होगा, क्योंकि देखिए चेक को प्रिपेयर कर रहा है तो उसके बाद साइन कौन करेगा, तो ऑथोराइज पर्सन कौन होना चाहिए। तो वो अलग-अलग आपने सेगमेंट बना लिए जिसके थ्रू क्या होगा, आसानी होगी। जब भी ऑडिटर क्या करेगा, चेक करेगा या इंटरनल एक तरीके से ऑडिट करेगा तो उसको पता चल जाएगा कि किसने गलती की है या कहाँ पे गड़बड़ की गुंजाइश है, उसको पता चल जाएगी। फिर उसके बाद क्या होगा, पेमेंट होगा।
गुड्स से रिलेटेड जो भी पेमेंट किया तो उसकी Accounting करना अलग से, तो अकाउंटेंट ने Accounting क्या करी उसमें कुछ गड़बड़ कर दी, वो पता चल जाएगा। तो इस तरीके से बोल रहा है examine the system of internal check, checking arithmetical accuracy of books of accounts, verifying posting, casting, balancing. देखिए ये तो वही है, सीधी सी बात है, जर्नल आप बनाओगे उसके बाद लेजर आएगा, तो लेजर में आपने क्या कर दिया, ज़्यादा तो रिकॉर्ड नहीं कर दिया, गलत रिकॉर्डिंग नहीं कर दी, जर्नल में आपने गलत पोस्टिंग नहीं कर दी, ये सारा पार्ट आ गया, यानी गलत आपने रिकॉर्डिंग नहीं कर दी हो, लेजर में गलत पोस्टिंग नहीं कर दी हो, ओवर कास्टिंग अंडर कास्टिंग का पार्ट आ गया, जब बैलेंस निकाल रहे हो वो गलत नहीं ले लिया हो, आगे कैरिड फॉरवर्ड जब भी हम बात करते हैं कि ब्रॉड फॉरवर्ड का पार्ट आया बैलेंस का, तो वो आपने गलत ले लिया, ऐसे भी हो सकता है। Verifying the authenticity and validity of transactions, checking the proper distinction between capital and revenue nature of transaction. तो ये बोल रहा है कि एक तरीके से कैपिटल और रेवेन्यू नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन को मिलाया नहीं गया हो, कि कहीं आप बोल रहे हो कि आपने प्लांट खरीदा, ठीक है, उस पर जो भी आपने क्या करी वेजेस या इंस्टॉलेशन एक्सपेंस इंकर किए उसकी अलग से एंट्री कर ली, जबकि वो तो प्लांट में इंक्लूड होता है, तो उसको आपको कैपिटलाइज करना चाहिए था, कहीं आप गलती से उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के फॉर्म में ना मान लो, तो प्रॉपर फ़र्क यानी डिफरेंस होना चाहिए। Confirming the existence and value of assets and liability, तो ये बोल रहा है कि एक तरीके से एसेट्स और लाइबिलिटी की वैल्यू को कंफर्म करना कि वो एग्जिस्टेंस में है और इसकी वैल्यू है या नहीं है। Verifying whether all the statutory requirement are fulfilled और not, proving true and fairness. मैं तो जनरली यही याद रखता हूँ हमेशा मेन ऑब्जेक्टिव में, क्योंकि यही होता है। अगर आप किसी और पर्टिकुलर क्या करोगे बुक्स में देखोगे तो जनरली आपको यही दिखेगा, वहाँ तो मैंने डिटेल बता दिया लिखा हुआ, लेकिन नॉर्मल यही दिखता है। True and fairness of operating results presented by income statement, मतलब वही प्रॉफिट या loss, and financial position presented by the balance sheet. जैसे जनरली आप ऐसे बोलते हो ना statement of affairs, financial position का मतलब क्या हो गया, वही एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का आपको बैलेंस पता चल जाएगा, ठीक। फिर सब्सिडरी ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या हो गया, ये बोल रहा है they are such objectives that are set up to help in attaining primary objective. तो ये बोल रहा है कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव मतलब ट्रू एंड फेयर व्यू दिखाने के लिए जनरली ये ऑब्जेक्टिव एक तरीके से काम आ जाते हैं। इसमें सबसे पहले क्या बोल रहा है, detection and prevention of errors. फिर मैंने क्या बताया, detection and prevention of frauds बोला था आपको। फिर मैंने बोला था वही ओवर और अंडर वैल्यूएशन एक तरीके से किसका हो गया, स्टॉक का, ये जनरली आता है। वैसे आप सिर्फ दो याद रखोगे ए और बी, तो वही काफ़ी है, यानी एरर का डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन और फ्रॉड का डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन। अब देखिए एरर में क्या बोल दिया कि जनरली आपकी लापरवाही की वजह से हो गया, नेग्लिजेंस बोलते हैं या केयरलेसनेस बोल सकते हैं, या आपको इतनी नॉलेज नहीं थी उसकी वजह से क्या हो गया, आपने एरर कमिट कर दिया। देखिए कोई अनएक्सपीरियंस अकाउंटेंट है, वो Accounting कर रहा है, तो उसको कुछ पता नहीं रहता, उसने किसी सीनियर अकाउंटेंट से पूछा नहीं और गलती से क्या कर दिया, Accounting कर ली। सीनियर अकाउंटेंट का भी ध्यान नहीं गया, उसने चेक नहीं करा और आगे एक तरीके से क्या हो गया, वो Accounting में शो हो गई। उसके बाद जो ऑडिटर ने देखा उसने क्या कर दिया, गलती पता कर ली कि यार ये तो प्रिंसिपल का एरर है, इसका मतलब सिद्धांत की अशुद्धि है। ओमिशन मतलब भूल कर दी गई, उसको पता चल गया कि जो पर्टिकुलर वाउचर दिए गए थे वो बुक्स में रिकॉर्ड हुए ही नहीं है, कुछ दो तीन ट्रांजेक्शन रह गए। कमीशन का एरर मतलब हिसाब की अशुद्धि, हिसाब का मतलब क्या हो गया कि आपने जब लेजर में पोस्टिंग करी तो डबल पोस्टिंग कर दी, एक साइड आपने ज़्यादा पोस्टिंग कर दी, ऐसा हो गया।
आपने जब बैलेंस कैरी फॉरवर्ड किया तो ज़्यादा कर दिया, जिससे वो ब्रॉड फॉरवर्ड में ज़्यादा दिखने लग गया या कम दिखने लग गया, वो सारा पार्ट हो गया। कंपनसेटिंग एरर मतलब क्षतिपूरक अशुद्धि, क्षतिपूरक अशुद्धि बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि वही जैसे हमने करना था रमेश अकाउंट को डेबिट, और हमने क्या कर दिया, राम अकाउंट को डेबिट कर दिया, और हमारा रमेश अकाउंट भी डेबिट रहता है और राम अकाउंट भी डेबिट रहता है, हमें पता है। तो जनरली उससे क्या होगा, ज़्यादा फर्क नहीं रहेगा, कंपनसेट हो गया। या ऐसे बोल सकते हो जैसे रमेश टू सेल्स थी दस हज़ार से करनी थी एंट्री, और राम टू सेल्स थी वो हज़ार से करनी थी, उल्टा कर दिया, इसको वन थाउजेंड से कर दिया रमेश टू सेल्स और इसको टेन थाउजेंड से कर दिया, तो तब भी आपके लास्ट में जो ट्रायल बैलेंस है उससे फ़र्क नहीं पता चलेगा, लेकिन जो ऑडिटर है वो प्रॉपर चेक करेगा तो उसको कंपनसेटिंग एरर पता चल जाएगा। तो ये बोल रहा है कि एरर जनरली जो होते हैं वो क्या होते हैं, that are committed due to carelessness और नेग्लिजेंस और लैक ऑफ नॉलेज और विदाउट हैविंग वेस्टेड इंटरेस्ट, ठीक है। अब पर साथ में ये भी बोल दिया गया एक लाइन में, एरर में भी कमिटेड विदाउट और विद एनी वेस्टेड इंटरेस्ट। तो कभी कभी क्या होता है जानबूझ के भी किया सकते हैं, लेकिन देखिए ये मत देखना, क्योंकि जनरली हम क्या बोल सकते हैं, अगर जानबूझ के किए गए तो वो तो फ्रॉड बन जाते हैं। अगर आपने जानबूझ के उसमें कुछ इंटरेस्ट रखा है तो वो क्या बन जाते हैं, फ्रॉड बन जाते हैं। तो यहाँ पे बोला है detection and prevention of fraud. Fraud में क्या बोल दिया, fraud are those mistakes that are committed knowingly with some vested interest in the direction of top level management. Generally देखिए फ्रॉड कौन करेगा, छोटे मोटे लेवल पे नहीं हो सकता, होगा तो वो छोटा छोटा होगा, लेकिन ज़्यादातर कौन करेगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट ने डायरेक्शन दिया तब जाके जो नॉर्मल मिडिल लेवल मैनेजमेंट है वो क्या कर रहा है, उनके अकॉर्डिंग काम कर रहा है, और वो भी फ्रॉड कर रहा है क्योंकि इन्होंने डायरेक्शन दिया है, और जानबूझ के क्या है उनमें उनका कुछ ना कुछ इंटरेस्ट रहेगा तब जाके फ्रॉड कर रहे हैं। एरर का तो मतलब क्या है आपको पता ही नहीं है, ठीक है, जबकि फ्रॉड में तो आपको पहले से ही पता है कि उसमें कुछ ना कुछ आपका इंटरेस्ट है। Management commit fraud to deceive tax, tax से बचने के लिए, to show the effectiveness of management, management की इफेक्टिवनेस दिखाने के लिए कि देखिए हमारी कितनी अच्छी रिपोर्ट आई है, हम यानी हमने बिजनेस को एफिशिएंटली ऑपरेट किया है। To get more commission, to sell a share in the market और to maintain the market price of share. तो जनरली मैंने जैसे आपको बताया था कि वो सत्यम ने जनरली क्या करा, यही करा। सत्यम कंपनी आपने देखा होगा, बहुत पुराना है, चाहे आप है ना गूगल पे सर्च करना आपको पता चल जाएगा। इसी तरीके से अभी भी रिसेंट की बहुत सारी कंपनीज के आप नाम देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। जनरली क्या करती हैं वो फ्रॉड ये करने लग जाती है और बाद में पता चलता है। सीए इनके थ्रू भी मिलके क्या करती है, कभी कभी फ्रॉड कर लिए जाते हैं, ये बोल रहा है। लेकिन ऐसे फ्रॉड क्या है, इलीगल हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि अगर ऑडिटर को पता चल गया कि कंपनी फ्रॉड कर रही है तो उसका डिटेक्शन करना ही उसका मेन जॉब है। उसमें फ्रॉड में क्या आ गया, misappropriation of cash, misappropriation of goods. इसको जनरली ऐसे बोल सकते हो, मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स, ऐसे भी बोल सकते हो। देखिए इसमें जनरली ये बोल सकते हो जैसे मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ कैश बोल रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया, जो कैशियर है वो कैश की धीरे धीरे क्या कर रहा है, चोरी कर रहा है, एम्बेजलमेंट, एम्बेजलमेंट का पार्ट आ गया।
क्योंकि जनरली हम क्या बोलते हैं, ओनर की जो चीज़ है उसको जो भी पर्सन क्या कर रहा है अपने लिए यूज़ कर रहा है या इलीगल यूज़ कर रहा है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, मिस एप्रोप्रिएशन बोला जाएगा। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो एग्जाम्पल के फॉर्म में कि जैसे कैशियर है, धीरे धीरे करके क्या कर रहा है, थोड़ा थोड़ा कैश निकालते जा रहा है। बाद में जाके किसको पता चला, ऑडिटर को पता चला, जब उसने अकाउंट्स जो भी देखे, बुक्स ऑफ अकाउंट और जो पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन देखे, कैश रिसिप्ट देखी, उससे पता चला कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है। फिर वही कैशियर से पूछा गया, बाद में उसने अपने आप क्या कर दिया, मुंह खोल दिया, पुलिस के थ्रू थोड़ दो चार डंडे पड़े, तब जाके पता चला कि मिस एप्रोप्रिएशन किया गया। वैसे मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स तो आप देखते हो कई एम्प्लॉ-, एम्प्लॉय क्या करते हैं, जो पर्टिकुलर क्या करते हैं स्टॉक डिपार्टमेंट इसमें होते हैं, तो वो धीरे धीरे करके स्टॉक निकाल लेते हैं, तो स्टॉक धीरे धीरे करके चोरी करते रहेंगे। तो वो क्या कर रहे हैं, कंपनी के जो भी स्टॉक है उसको अपने मतलब के लिए यूज़ कर रहे हैं, इलीगल यूज़ कर रहे हैं, तो जनरली उसे मिस एप्रोप्रिएशन बोला जाएगा। वैसे यहाँ पे बोल रहा है मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंट और falsification of account without any misappropriation. देखिए यहाँ पे बोल रहा है विदाउट एनी मिस एप्रोप्रिएशन, इसका मतलब क्या है, मिस एप्रोप्रिएशन का तो मतलब आपको पता चल गया कि आपने कुछ ना कुछ क्या करा एक तरीके से अपने पर्सनल यूज के लिए ओनर की जो भी रिसोर्सेज हैं या फंड है उनका यूज़ कर लिया, ठीक है, इसका मतलब चोरी कर लिया, कैश ही हो गया। मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंट का मतलब क्या हो गया, अकाउंट्स को बड़ा चढ़ा के दिखा दिया गया। स्टॉक है आपको पता है कि कितने का है, वन लाख का है क्लोजिंग स्टॉक, लेकिन वन लाख फिफ्टी का दिखा दिया, ऐसे बोल रहा हूँ मैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं एक तरीके से मैनिपुलेशन। फाल्सिफिकेशन का मतलब क्या होता है, असत्यकरण, और नॉर्मल हिंदी में बोलते हैं फर्जीवाड़ा, तो अकाउंट्स में फर्जीवाड़ा कर दिया गया, ठीक है। फाल्सिफिकेशन का मतलब ये होता है फर्जीवाड़ा। फर्जीवाड़ा आप जानते हो क्या होता है कि जानबूझ के वैल्यू ज़्यादा दिखा गई, दिखा दी गई है एसेट्स की या कम दिखा दी गई है, लाइबिलिटी जो ज़्यादा दिख रही है उसको कम दिखा दिया उस वक्त के लिए, टाइम के लिए, तो ऐसा भी हो सकता है। वैसे ही बोल दिया suppression of effect of transaction from record और डॉक्यूमेंट, तो ये बोल रहा है कि कुछ ट्रांजेक्शन है जिसको आपको दिखाना है लेकिन आप जानबूझ के क्या उसको छुपा रहे हो। सप्रेशन मतलब क्या है, छुपाना या रोकना। तो ये बोल रहा है कि ट्रांजेक्शन दिखाना है लेकिन जानबूझ के नहीं दिखा रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि उससे बहुत ज़्यादा आपकी वैल्यू पे इंपैक्ट पड़ जाएगा, क्या पता मार्केट वैल्यू गिर जाए, तो जानबूझ के वो ट्रांजेक्शन आप छुपा रहे हो। तो बाद में किसके थ्रू पता चलेगा, जब ऑडिटर क्या करेगा, उसको वाउच करेगा, चेक करेगा, वेरीफाई करेगा। Recording of transaction without substance, इसका मतलब क्या है कि ऐसे ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर रहे हो जो बिना किसी वैल्यू के या इंपॉर्टेंस के। आपको पता है कि जो सब्सटेंस वाले ट्रांजेक्शन होंगे वही जनरली आप रिकॉर्ड करते हो, लेकिन बिना किसी वैल्यू वाले ट्रांजेक्शन भी आपने दिखा दिए, यानी फालतू के ट्रांजेक्शन आपने दिखा दिए। Misapplication of accounting policies, accounting policies, accounting के जो भी आपके क्या है कन्वेंशंस हैं, रूल्स हैं, वो आपने उसका मिस एप्लीकेशन, मिस अप्लाई कर दिया। फिर आपको दे रखा है अंडर और ओवर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक, तो ये भी जनरली क्या फ्रॉड है। तो मैंने जैसे आपको ऊपर भी बताया, अभी मैंने आपको क्या बताया यहाँ पे मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंट, तो जनरली मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंट क्या यही तो है, पर इसने अलग से दे दिया, इसने मैंने अलग से आपको कवर करके दे दिया। तो बोला normally such fraud are committed by top level executive of the business, so the explanation is given to the auditor also remain false. तो इसलिए जब भी क्या है टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव ऑडिटर को इन्फॉर्मेशन देंगे वो भी फॉल्स होगी, और ऑडिटर जब रिपोर्ट बनाएगा वो भी फॉल्स होगी। इसलिए हम बोलते हैं कि ऑडिटर को लायबल नहीं ठहराया जा सकता जनरली कई बातों के लिए, क्योंकि वो चाहते हुए भी पता नहीं कर पाता। So an auditor should detect such fraud using skill, knowledge and fact. इसका मतलब वो अपनी स्किल्स, एबिलिटी का जो उसने पर्टिकुलर एक तरीके से सीखा हुआ है ठीक है, प्रैक्टिकल लाइफ में उसके थ्रू वो क्या करेगा, वेरीफाई करेगा। अदर ऑब्जेक्टिव क्या हो गया, वही to provide information to income tax authority, जिससे गवर्नमेंट के पास टैक्स प्रॉपर जाए। To satisfy the provision of companies act, companies act में जो भी प्रोविजन बोले गए हैं उसके अकॉर्डिंग काम करना। To have a moral effect, तो एक तरीके से मॉरल जिम्मेदारी भी बनती है आपकी कि ऑडिट, ऑडिटर क्या करेगा, ये नहीं कि वो पर्टिकुलर क्या कर रहा है, सामने वाला ओनर बोल रहा है कि आप इतने पैसे ले लीजिए और अच्छी रिपोर्ट दिखा दीजिए, क्लीन रिपोर्ट दे दीजिए, ऐसा नहीं करना चाहिए उसको। तो एक तरीके से मॉरल इफेक्ट दिखाने के लिए। अब देखिए principal aspect to be covered in auditing दे रखा है, इसको जनरली फंक्शन ऑफ ऑडिट बोला जाता है। ये बोला the following aspect are required to be covered by an auditor while doing audit of any organisation. The principal aspect can also be called the functions of audit. अब देखिए वो क्या क्या पर्टिकुलर प्रोसीजर फॉलो करेगा, तो यहाँ पे बोल रहा है कि सबसे पहले क्या करेगा वो review of system and procedure. Company के जो भी सिस्टम है, कंपनी का जो भी प्रोसीजर है, उसको वो क्या करेगा, एक तरीके से चेक करेगा, अंडरस्टैंड करेगा, क्योंकि उसके बेसिस पे ही आगे वो क्या करेगा, ऑडिटिंग के जो भी प्रोसीजर है उसको एक्सरसाइज करेगा। तो इसमें ये बोल रखा है, पढ़ के देख लेना, देखिए सिंपल सिंपल है, मैं आपको फालतू के लिए पढ़ाऊंगा वही टाइम वेस्ट होगा। फिर आपको बोल रहा है review of internal control system, मैंने अभी आपको बताया internal check, internal control, generally यही पार्ट है। जैसे देखिए मैं आपको एग्जांपल बोल रहा हूँ कैश एम्बेजलमेंट का, तो हमें पता चल गया ना कैशियर ने किया है। अगर मैं ना Accounting बोल रहा हूँ गलत किया तो हमें पता चल गया ना अकाउंटेंट ने गलत किया। तो इस तरीके से आपको बताया, जैसे कि रिकॉर्डिंग का पार्ट हो गया, लेजर में पोस्ट करने का पार्ट कोई और करता है, किसी और को आपने काम दिया है, तो आपको पता है कि जितना बड़ा डिपार्टमेंट उस हिसाब से पर्सन भी बहुत सारे हैं, तो इंटरनल चेक का काम भी और टिपिकल हो सकता है। तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को रिव्यू करेगा और उसके बेसिस पे देखेगा कि कंपनी ने अलग अलग सेगमेंट बना रखे हैं, सेगमेंट बना रखे हैं, अच्छी बात है। तो उस बेसिस पे वो क्या करेगा, दो टाइप के टेस्ट करेगा, एक तो होता है कंप्लायंस टेस्ट और एक होता है सब्सटेंसिव टेस्ट। अब जनरली ये क्या होता है इंटरनल कंट्रोल में, वो आपको बताया था। देखिए कंप्लायंस टेस्ट में जन, टेस्ट में जनरली आप क्या बोल सकते हो, ये पार्ट आएंगे कि जो भी कंट्रोल है मैनेजमेंट की पॉलिसी है प्रोसीजर से रिलेटेड वो क्या चल रहे हैं। जबकि अगर आप सब्सटेंसिव प्रोसीजर की बात कर रहे हो या सब्सटेंसिव टेस्ट की बात कर रहे हो जो कि ऑडिटर करता है, उसमें क्या दिखता है कि एक्चुअल प्रोसेसिंग में इंटीग्रिटी है या नहीं है। अब आप समझे नहीं, देखिए जनरली हम क्या बोलेंगे, मैनेजमेंट पॉलिसीज आपको बताया या प्रोसीजर है, मैनेजमेंट क्या करेगा, इफेक्टिवली कंट्रोल करने के लिए कुछ ना कुछ पॉलिसीज क्रिएट करेगा। तो अगर ऑडिटर ने पहले ही वो देख लिया तो उस हिसाब से वो क्या कर रहा है, कंप्लाइंस टेस्ट कर रहा है कि जो भी मैनेजमेंट पॉलिसीज है उनको सही ढंग से फॉलो किया गया है या नहीं किया गया कंपनीज में। वो देख लेगा जितने भी एम्प्लॉय है, मैनेजमेंट ने जैसा बोला गया उस हिसाब से काम हो रहा है नहीं हो रहा, पहले वो देख लिया गया। फिर देखिए सब्सटेंसिव प्रोसीजर उसके बाद ही होगा, अगर कंप्लाइंस टेस्ट नहीं हो पाता तो सब्सटेंसिव नहीं हो पाएगा, सीधी सी बात है, क्योंकि कंप्लाइंस टेस्ट अच्छा होगा तो उसके बेसिस पे क्या होगा, सब्सटेंसिव प्रोसीजर भी अच्छा होगा। क्योंकि सब्सटेंसिव प्रोसीजर में मैंने क्या बोला, एक्चुअल प्रोसेसिंग की इंटीग्रिटी देखी जाती है। इसका मतलब क्या देखा जाता है, जो भी डेटा है वो वैलिडेट है या नहीं है।
डेटा की एक्यूरेसी देखी जाती है। अब डेटा का मतलब क्या हो गया, जो भी रिकॉर्ड। देखिए अगर मैं बोलता हूँ कि अगर आप Accounting का काम करते हो, आप एक अकाउंटेंट हो, किसी कंपनी में रिकॉर्ड कर रहे हो जो भी अकाउंट को, उसी तरीके से जैसे आपने क्या करा, सिर्फ जर्नल मेंटेन किए और लेजर का काम कोई और कर रहा है, तो अगर वो प्रॉपर इफेक्टिवली मेंटेन होगा, जो कि आपने कंप्लायंस टेस्ट के थ्रू यानी मैनेजमेंट की पॉलिसीज़ देख ली और प्रोसीजर देख ली, उसके बाद जैसे आप सब्सटेंटिव टेस्ट पे आए तो आपको पता चला कि जो बैलेंस है वो Accounting में ही गलत कर दिए गए, मतलब रिकॉर्डिंग करते समय ही गलत कर दिए गए, तो आप उस पर्सन अकाउंटेंट को लाइबल ठहरा सकते हो और उसको बोल सकते हो कि आपने गलती की है। वैसे ही जो लेजर बनाने का काम कर रहा है, अगर उसने बैलेंसेस सही मैच नहीं करे तो उसको आप लाइबल ठहरा सकते हो। तो उस केस में क्या कर रहे हो, सब्सटेंसिव सब्सटेंटिव प्रोसीजर का काम आप कर रहे हो। ये पार्ट आ गया। तो एक तरीके से वो कंटेंट की क्या देखता है, इंटीग्रिटी देखता है, प्रोसेसिंग की इंटीग्रिटी देख रहा है कि एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में काम सही हुआ या नहीं हुआ। जबकि कंप्लायंस टेस्ट एक तरीके से कंट्रोल की बात करता है कि मैनेजमेंट की पॉलिसीज और प्रोसीजर में कंट्रोल हुआ या नहीं हुआ। अब देखिए जैसे ऑडिटर क्या देख सकता है कि मैनेजमेंट ने अगर किसी प्रोसीजर में चेंज किया, या हम बोल सकते हैं कि एसेट्स का राइट किसके पास है वो देखना है, तो वो किस में देखेंगे, मैनेजमेंट के पॉलिसी या प्रोसीजर से रिलेटेड देख पाएंगे। लेकिन अगर हम बोल रहे हैं कि इन्वेंट्री का वैलिडेशन देखना है, रिकॉर्ड देखना है, मैच करना है कि पर्टिकुलर रिकॉर्ड सही ढंग से मेंटेन किए नहीं किए गए, बैलेंस देखना है, तो वो सारा पार्ट किस में आ जाएगा, सब्सटेंसिव प्रोसीजर में आ जाएगा। तो यहाँ पे जनरली मैनेजमेंट पॉलिसीज प्रोसीजर की बात कर रहा है कि उसमें कितना चेंजेस हुआ है, जबकि सब्सटेंटिव प्रोसीजर में किसकी बात कर रहा है, जो भी रूटीन चेकिंग हो गई एक तरीके से, वो पर्टिकुलर पार्ट देखा जा रहा है। हम ऐसे ही बोल सकते हैं एक तरीके से कि इन्वेंट्री वैलिडेट कितनी है, कितनी वेरीफाइड की गई है, सही है नहीं है, क्या पता इन्वेंट्री को ज़्यादा वैल्यूड कर रखा है। उसी तरीके से जो प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन किए गए हैं या नहीं किए गए वो पता चल जाएगा, जिससे एक तरीके से effective internal control system review हो जाएगा। तो if internal control system is effective, less checking is required and vice versa आ गया। और अगर इफेक्टिव इंटरनल कंट्रोल सिस्टम नहीं है तो उल्टा पार्ट होगा, इसका मतलब ज़्यादा चेकिंग की जरूरत होगी। Moreover as per company audit report order, जिसको जनरली आप कारो बोलते हो, तो ये बोल रहा है कि कंपनी ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर 2003 के according also an auditor need to comment on the effectiveness of internal control system in the organisation, so the review of internal control is necessary for carrying out the auditing exercise. देखिए ये नहीं कि सिर्फ आप क्या कर रहे हो, कंपनीज एक्ट के रूल्स फॉलो कर रहे हो, लेकिन साथ साथ क्या है, जो भी आपको एक्स्ट्रा दिए गए हैं प्रोसीजर, उनको भी ऑडिटर को फॉलो करना पड़ेगा। जैसे इसके अकॉर्डिंग बोल रखा है कि आपको इफेक्टिवनेस में भी कमेंट करना पड़ेगा, तो वो भी आपको रिपोर्ट में बताना पड़ेगा अलग से। So the review of internal control is necessary for carrying out the auditing exercise. फिर देखिए थर्ड क्या बोल दिया, वो रूटीन चेकिंग या अर्थमेटिकल एक्यूरेसी, वही बुक्स ऑफ अकाउंट है, उसकी जो हम बोल सकते हैं अकाउंट है उनको प्रॉपर रिकॉर्ड किया गया है, पोस्ट किया गया है, जो भी उसके बैलेंस है वो प्रॉपर मेंटेन किए गए हैं या नहीं किए गए। Accounting प्रिंसिपल, जनरली वो प्रॉपर फॉलो किए गए नहीं किए गए। आपको पता है कि जो एरर ऑफ प्रिंसिपल है वो जनरली किसकी वजह से होता है, आपने अकाउंटिंग प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करा। जैसे कोई पर्सनल यूज के एक्सपेंस है, आपने उनको बिजनेस का एक्सपेंस एक्सपेंडिचर दिखा दिया। जैसे आपको पता है ड्राइंग टू कैश या बैंक करना है हाउस होल्ड एक्सपेंस को, और आपने जनरली क्या कर दिया, जैसे इनकम टैक्स है, आपको पता है वो ड्राइंग है तो drawing account debit to bank या कैश करना था, लेकिन आपने क्या कर दिया, income tax to cash या बैंक कर दिया, और उसको आपने कहाँ दिखा दिया, पी एन एल में दिखा दिया, जबकि वो क्या था, पर्सनल यूज का था। इस तरीके से आपको सोचना है। जैसे आपको पता है कि वेजेस टू कैश है, ठीक, अब वेजेस टू कैश है, उसको आपने क्या कर दिया, आ, मैं बोल सकता हूँ कि आपने प्लांट टू कैश कर दिया, मशीनरी टू कैश कर दिया, तो वो गलती कर दी। तो आपको डिस्टिंक्शन करना पड़ेगा कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बीच में, और आपको पर्टिकुलर इनकम और एक्सपेंडिचर को सही ढंग से दिखाना पड़ेगा, जिससे जो भी रिजल्ट है वो सही ढंग से दिखे। तो उस केस में क्या होगा, ऑडिटर यही चेक करेगा कि कोई गलती हुई नहीं हो, ठीक है। उसी तरीके से वो देखेगा बुक्स और स्टेटमेंट। तो यहाँ पे देखिए फंक्शन ऑफ ऑडिट में क्या आएगा, auditor has to compare the balance sheet and P N L account और other statement with the books of account and supporting voucher to ascertain the final accounts have been made in accordance with the underlying records. इसका मतलब क्या हुआ, आपको पता है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसके लिए आपको क्या देखना पड़ेगा, जो भी डॉक्यूमेंट, जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी वाउचर्स, तो वो प्रॉपर मेंटेन किए गए या नहीं किए गए, कहीं गलत तो इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा, जो बैलेंस शीट है उसमें वैल्यू ज़्यादा दिखाई गई है दिखाई गई है और जबकि जो एक्चुअल रिकॉर्ड है उसमें वैल्यू क्या है, कम है, वो आपको पता चल जाएगा। उसी तरीके से बोल दिया एसेट्स की वेरिफिकेशन करना और लाइबिलिटीज़ की वेरिफिकेशन करना। देखिए यहाँ पे क्या बोल दिया, वही कि ऑडिटर की ड्यूटी क्या है, एसेट्स को फिजिकली वेरीफाई करना कि वो एक तरीके से क्या है, फिजिकली है या नहीं है, और उसको सही ढंग से रिकॉर्ड किया गया है नहीं किया गया। जो भी लीगल और ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है वो देखना कि एक तरीके से उनकी एग्जिस्टेंस है या नहीं है, ओनरशिप किसके पास है, पोजीशन किसके पास है, क्लासिफिकेशन। और इसी तरीके से क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है कि देखिए इन्वेंट्री का पार्ट है तो जनरली उसको आप ढंग से क्लासीफाई कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। वैसे ही मशीनरी है वो किसके पोजीशन में है, किसकी ओनरशिप में है, वो आपको पता चल जाएगी। तो वो किसके थ्रू पता चल जाता है, ऑडिटिंग के थ्रू ऑडिटर को ढंग से पता चल जाता है। फिर देखिए बोल रहा है वेरिफिकेशन ऑफ लाइबिलिटीज, इसी तरीके से बोल रहा है कि लाइबिलिटी कितनी है, एक्चुअल में आपने जो लाइबिलिटी दिखा रखी है वो जानबूझ के कम तो नहीं दिखा रखी, जबकि रियल में क्या है जो लाइबिलिटी है वो ज़्यादा है और आपने जो बैलेंस शीट में दिखा रखी है वो कम दिखा रखी है। तो ये बोल रहा है कि क्या ऑब्लिगेशन है, क्या एग्जिस्टेंस है उसका पार्ट, कंप्लीटनेस कितनी है, उसका वैल्यूएशन करना, उसका डिस्क्लोजर करना, वो जनरली एक तरीके से कवर हो जाएगा। फिर देखिए क्या बोल रहा है, true and fair view. The auditor has to give its opinion whether the financial statement depicts the true and fair view of the state of the affair of the organization, जो कि आपको शुरू शुरू में ही बताए गए हैं, वही पार्ट है। अब देखिए नाइन्थ में क्या बोल रहा है, स्टेचुटरी कंप्लाइंस। देखिए इसमें जनरली क्या देखेगा ऑडिटर कि जो भी पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स है वो प्रॉपर मेंटेन किए गए हैं, किसके अकॉर्डिंग, एक्ट के अकॉर्डिंग, जैसे कंपनीज एक्ट लगता है आपको पता है, इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन किए गए हैं, या जो भी अदर एक्ट है उसके अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइजेशन ने प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन किए हैं या नहीं किए, वो चेक कर देगा। रिपोर्टिंग लास्ट में जाके क्या करेगा, कंपनी की जो भी फाइनेंशियल पोजीशन है उसको देखते हुए वो ट्रू एंड फेयर व्यू देना चाहता है, तो उसके बेसिस पे क्या करेगा, वो अपनी ओपिनियन दे देगा किसमें, रिपोर्ट में। तो ये बोला the auditor has to report the authority to the authority appointing him for conducting audit whether the financial statement of accounts examined actually reveals true and fair view of the state of the affairs and of the profit or loss earned during the period by the organization. तो जनरली यही बताएगा कि एक तरीके से वो ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहे हैं या नहीं दे रहे। तो यहाँ पे बोल रहा है कि कंपनी जो भी उसको अपॉइंट करती है ऑडिटर को, तो ऑडिटर उनको बता देगा कि आपकी जो भी क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये सही ढंग से व्यू दे रही है या नहीं दे रही, तो उसमें अपने, अपनी ओपिनियन दे देगा, जो भी एडवर्स ओपिनियन है, या अगर क्लीन पार्ट है तो अनक्वालिफाइड रिपोर्ट दे देगा, अनक्वालिफाइड ओपिनियन दे देगा। वो उसके ऊपर है एक तरीके से, किसके ऊपर, ऑडिटर के ऊपर, क्योंकि वो इंडिपेंडेंट है, वो किसी के बायसनेस में आके, किसी के इन्फ्लुएंस में आके काम नहीं करता, ये माना जाता है। अब देखिए बेनिफिट की जो बात है वो आप देख लेना, क्योंकि नॉर्मल पार्ट है, मैं ऊपर ऊपर से आपको बता देता हूँ। सबसे पहले क्या दे रखा है, वही सेटिस्फेक्शन ऑफ ओनर, क्योंकि देखिए कभी-कभी ओनर को क्या है पता नहीं चलता कि क्या-क्या रिकॉर्ड हो रहे हैं, क्या-क्या एक्टिविटीज़ इतनी सारी हो रही है, उसको पता नहीं चल पाता। उसमें कभी-कभी क्या होता है कि कैश का मैंने बताया एम्बेजलमेंट, उसका स्टॉक भी कभी-कभी क्या होता है मैनिपुलेट किया जा सकता है, और उसके इसमें मैनिपुलेट तो नहीं, एक तरीके से हम क्या बोल सकते हैं मिस अप्रोप्रिएट किया जा सकता है कि स्टॉक धीरे-धीरे क्या करके एम्प्लॉयज़ ने क्या कर दिया, चुरा लिया और उसको पता नहीं चला। तो ओनर उस हिसाब से क्या कर सकता है, पता कर सकता है कि इसके थ्रू, ऑडिट के थ्रू, कि कहाँ पे गड़बड़ हुई है। तो बिजनेस ऑपरेशन से रिलेटेड पार्ट में सेटिस्फाई हो सकता है, और वेरियस डिपार्टमेंट की वर्किंग कैसे चल रही है उसमें भी वो सेटिस्फाई हो सकता है, किसके थ्रू, ऑडिट के थ्रू। फिर देखिए ये तो आपको पता ही है detection and prevention of error and fraud, ये तो आपने पूरा का पूरा देख लिया। वैसे देखिए वेरिफिकेशन ऑफ बुक्स बोल दिया। अब आपको बोल रहा है कि जब भी वेरिफिकेशन होगा ऑडिट की बुक्स का, ऑडिट के थ्रू बुक्स का, तो उसके थ्रू क्या हेल्प मिलेगी कि जो भी आपके रिकॉर्ड है वो प्रॉपर मेंटेन किए गए हैं। Another advantage of audit is the verification of the books of account. This help in maintaining the records up to date at all times, बोल दिया। फिर देखो आपको दे रखा है इंडिपेंडेंट ओपिनियन। यहाँ पे जब भी ऑडिटर अपनी ओपिनियन देता है, मैंने क्या बताया, किसी के इन्फ्लुएंस में आके नहीं देता, वो अपनी इंडिपेंडेंट ओपिनियन देता है। तो ऑडिटर क्या रहेगा, ट्रू एंड फेयर रहेगा ऑल रेस्पेक्ट में, and it will be of extreme importance of the management of the company, जिससे पता चल जाएगा कि मैनेजमेंट एफिशिएंट है या नहीं है, मैनेजमेंट ढंग से काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा। फिर देखिए जो ये मॉरल चेक है ना, वो यही है, detection and prevention of error and fraud, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या बोल रखा है, the process of audit will establish a check on the mind of the staff working in the business. क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था इंटरनल चेक बताया था, जिसमें मैंने बताया कि पता चल जाएगा कि कैशियर ने कितना कैश का एम्बेजलमेंट किया है। चलो कैशियर ने कुछ नहीं करा, लेकिन आगे जो रिकॉर्डिंग का पार्ट है वो अकाउंटेंट ने गलत कर दिया, तो वो इरेगुलरिटी पता चल जाएगी। ठीक है, तो हर वर्किंग के जो स्टाफ है, जो यानी स्टाफ है, उनको पता चल जाएगा कि यार हम कहीं पे भी गलती करेंगे तो ऑडिट में पता चल जाएगा, और ओनर क्या करेगा, हमें या तो क्या करेगा ऑर्गेनाइजेशन से निकालने की धमकी दे देगा, हम फ्यूचर में एक तरीके से अवेयर रहें, ये भी हो सकता है। और हम बोल सकते हैं कि अकाउंट का मैनिपुलेशन नहीं होगा इतना ज़्यादा, और मिस अप्रोप्रिएशन आपके फंड का नहीं होगा नियर फ्यूचर में, जिससे जो भी इरेगुलरिटी है वो आपको पता चल जाएगी, तो एक मॉरल चेक पता चल जाता है।
यानी आप ये बोल सकते हो कि स्टाफ ईमानदार है या नहीं है वो पता चल जाएगा, क्योंकि स्टाफ को क्या रहेगा बाद में डर, डर लगा रहेगा कि यार ऑडिटिंग में क्या जाएगा, मेरा पर्टिकुलर गड़बड़ पता चल जाएगी, तो इससे अच्छा वो गड़बड़ करेगा ही नहीं। फिर सिक्स में क्या बोल दिया, protection of the right and interest of share holder. देखिए ये तो बिल्कुल सही है, ये तो शुरू शुरू में बताया कि अगर अकाउंटेंट ही क्या करेगा, अकाउंटिंग करेगा और उसके बाद चेक करेगा तो बायसनेस रहेगी, अकाउंट मैनिपुलेट हो सकता है। लेकिन एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर आएगा तो शेयर होल्डर का इंटरेस्ट बना रहेगा, क्योंकि शेयर होल्डर को एक ट्रू एंड फेयर व्यू पता चलेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, जिसके बेसिस पे वो डिसीजन लेता है कि कंपनी में इन्वेस्ट किया जाए या नहीं किया जाए। ये आ गया। तो वैसे यहाँ पे बोल रहा है रिलायंस बाय आउटसाइडर, आउटसाइडर मतलब क्या हो गया, जैसे यहाँ पे शेयर होल्डर की बात कर रहा है, वैसे यहाँ पे क्या हो गया, क्रेडिटर्स आ गए यानी सप्लायर आ गए, डिबेंचर होल्डर आ गए, बैंक आ गए, गवर्नमेंट आ गए। वो एक तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख के आराम से रिलाई कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि ऑडिटर ने प्रॉपर क्या की है, ऑडिटिंग की है। ठीक, जैसे आप गवर्नमेंट कंपनीज की बात करते हैं तो आपको पता है comptroller and auditor general of India C A G की बात करते हो तो वो जनरली क्या करता है, ऑडिट करता है। वैसे अगर आप लिस्टेड कंपनीज की बात करोगे या आप अनलिस्टेड कंपनीज की बात करोगे, उसमें आपको इंडिविजुअल ऑडिटर आ सकता है या फर्म आ सकती है, उनकी टर्म क्या रहती है, फाइव ईयर की रहती है, कूलिंग ऑफ पीरियड होता है, वो अगली वीडियोज़ में आपको धीरे धीरे पता चलता जाएगा। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि outsider like creditors, debenture holder and bank etcetera will rely on the books of account and financial statement of the business if they are audited by an independent authority, मतलब एक्सटर्नल ऑडिटर। ठीक, फिर आपको बोल रहा है ensure compliance with legal requirement. Audited statements are necessary to fulfil certain legal requirement, example listing requirement of stock exchange etcetera. फिर देखिए बोल रहा है reinforce and strengthen internal control. आपको मैंने बताया इंटरनल चेक रहेगा, इंटरनल ऑडिट का सिस्टम रहेगा, तो उस केस में जो भी गैप आ रहा है वो पता चल जाएंगे, उस बेसिस पे वो क्या करेगा, नेसेसरी चेंजेस कर सकता है। ठीक है, तो ऑडिटिंग के थ्रू उसको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ पे दिक्कत हो रही है, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, किस एक्टिविटीज़ में जनरली बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रही है, तो उसको वो सुधारने की कोशिश कर लेगा। कौन? मैनेजमेंट, क्योंकि ऑडिट, ऑडिटिंग के थ्रू उसको पता चल जाएगा। लोन फैसिलिटी देखिए, आपको पता है कि ऑडिटेड अगर आपकी बैलेंस शीट होती है, पी एन एल होता है, तो वो ट्रू एंड फेयर भी दिखा रहा है, जो कि बैंक को आराम से पता चल रही है। बैंक आपको आराम से लोन प्रोवाइड कर देगा। अगर आपकी पोजीशन अच्छी नहीं है तो उस बेसिस पे आपको कम लोन देगा, अगर पोजीशन अच्छी है तो उस बेसिस पे आपको ज़्यादा लोन देने की कर देगा। पोजीशन अच्छी नहीं कहने का मतलब क्या है कि अगर आपकी जैसे टर्नओवर का पार्ट आ गया या जो एसेट्स लाइबिलिटीज़ है इतनी ज़्यादा नहीं है, तो उस केस में क्या करेगा, आपको लोन कम देने की करेगा, क्योंकि आपकी बैलेंस शीट और स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल उसके थ्रू ही आपको क्या दिया जाता है, लोन देने की कोशिश, लोन देने का पार्ट किया जाता है। जैसे जनरली देखो हम क्या करते हैं, individual income tax return file करते हैं, तो उसके बेसिस पे बैंक क्या करता है, जनरली रिटर्न देखता है और उसके बेसिस पे लोन कम ज़्यादा देने की करता है, आपको पता है। तो उसी बेसिस पे यहाँ पे क्या होगा, एक तरीके से मनी आराम से बिजनेस यानी बिजनेस आराम से मनी को बोरो कर सकता है बैंक से, किसके थ्रू, जो भी ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसके थ्रू। अब लिमिटेशन दे रखा है, लिमिटेशन में क्या दे रखा है, देखिए सीधी सी बात है, अगर आप ऑडिटिंग करा रहे हो तो जैसे अभी मैंने आपको बताया कि इंटरनल ऑडिट का पार्ट भी आ गया, स्टैट्यूटरी ऑडिट का पार्ट भी आ गया, तो हायर कॉस्ट बर्डन लगेगा। अगर देखिए मैं इंटरनल ऑडिट भी आपको बोल रहा हूँ तो उस केस में क्या होगा, internal check, internal control system का पार्ट रखना पड़ेगा, ठीक है। तो पूरी एक्टिविटीज़ को आपको मैनेज करना पड़ेगा, तो वो सारा आपको चेक करना पड़ेगा। अगर मैं स्टैट्यूटरी ऑडिट की बात कर रहा हूँ तो सीए ये जो भी जनरली है क्वालिफाइड जो भी इंडिपेंडेंट ऑडिटर है वो आपसे कुछ ना कुछ अमाउंट तो चार्ज करेगा। तो बोल रहा है due to higher cost burden the auditor limits his scope of work to selective testing और sampling, thus in depth checking of books of account is not possible. तो देखिए मैंने क्या बोला कि कंपनी के लिए कॉस्ट ज़्यादा लगेगी तो कंपनी भी क्या करेगी, ऑडिटर को ज़्यादा अमाउंट देने की नहीं करेगी। ऑडिटर को पता है कि मुझे जितना अमाउंट मिलेगा मुझे उसके अकॉर्डिंग ही काम करना है, तो उस हिसाब से क्या करेगा, वो प्रॉपर चेक नहीं करेगा, वो सैम्पलिंग के फॉर्म में चेक कर लेगा। वो एक तरीके से क्या करेगा, टेस्टिंग का फॉर्मूला जो जो भी अपनाएगा वो रैंडम क्या करेगा, सैंपल ले लेगा। बहुत सारे बोलूँगा कि बुक्स ऑफ अकाउंट का पार्ट है उसमें से प्रॉपर पूरे के पूरे क्या करेगा, चेक नहीं करेगा, दो चार अकाउंट्स देख लेगा, उसको चेक करके क्या बोलेगा, पोजीशन सही है, ऐसे देख लेगा। जबकि आपको पता चल जाएगा कि अगर आपने कोई पर्टिकुलर सैम्पलिंग का पार्ट छोड़ दिया, यानी मेन सैम्पलिंग का पार्ट छोड़ दिया या मेन अकाउंट छोड़ दिए, तो उससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है और रिपोर्ट भी क्या हो सकती है, गलत हो सकती है। फिर आपको बोल दिया based on test checks, generally an auditing exercise based on test checking. जैसे मैंने आपको बताया कंप्लाइंस टेस्ट होता है, सब्सटेंटिव टेस्ट होता है, वो सारा पार्ट हो गया। Inferring a result on the basis of test check always need not to be true. ये बोल रहा है कि जब भी टेस्ट चेक होते हैं जरूरी नहीं कि वो हमेशा ट्रू हो, कभी-कभी गलती भी हो सकती है, ठीक। फिर आपको बोल दिया इनसफिशिएंट टाइम। देखिए इसमें बोल रहा है इनसफिशिएंट टाइम में कि जो ऑडिटर जनरली होता है उसको क्या चाहिए होती है, एक तरीके से रिपोर्ट प्रेजेंट करनी पड़ती है एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट में। जैसे हम बोल सकते हैं कि प्रोफेशनल जो भी कंपनीज वंपनीज होती है उसकी क्या करनी पड़ती है, आपको थर्टी सितंबर के अंदर टैक्स ऑडिट की रिपोर्ट देनी पड़ती है। मान के चलिए मैं टैक्स ऑडिट का एग्जाम्पल दे रहा हूँ या जो भी स्टैचुरी ऑडिट का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो जब देनी पड़ती है तो उसके बेसिस पे क्या होता है, कभी कभी कुछ इवेंट या ट्रांजेक्शन रह सकते हैं, या हम बोल सकते हैं कुछ एविडेंस जो हमें चाहिए थे वो पर्टिकुलर प्रॉपर अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। तो उस बेसिस पे वो टाइमलाइन के बेसिस पे हमें रिपोर्ट देनी पड़ती है, तो जल्दीबाजी में कुछ चीज़ें रह सकती है जो कि इंपॉर्टेंट हो सकती है। Sometimes the timeline become a constant for an auditor in carrying out the auditing exercise effectively, क्योंकि उसके माइंड में वो टाइम पीरियड चलेगा और उसके बेसिस पे उसको ऑडिट रिपोर्ट कंक्लूड करनी पड़ेगी। तो कभी-कभी कुछ चीज़ें उसकी क्या होती है, जो मेन एविडेंस है वो रह जाते हैं। This time constraint may affect the amount of evidence that can be obtained concerning events and transactions after the balance sheet date that may have an effect on financial statement. तो जनरली वो क्या करता है कि जब भी जो इवेंट होते हैं उसके बाद वाले वो कभी-कभी कवर नहीं कर पाता, या एक तरीके से उसके माइंड में एक अप्रैल से इकतीस मार्च का पार्टी है तो आगे के वो इवेंट वो ट्रांजैक्शन नहीं ले पाता और उसको वो प्रॉपरली कंक्लूड नहीं कर पाता, कवर नहीं कर पाता। Moreover there is a relatively short time period availing for resolving uncertainties existing at the financial statement date. तो ये बोल रहा है कभी-कभी रेलिवेंट शॉर्ट टाइम पीरियड होता है जिसके थ्रू जो भी अनसर्टेनिटी है उसको रिसॉल्व करना मुश्किल हो जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट डेट को। फिर आपको बोल दिया इनकंक्लूसिवनेस ऑफ एविडेंसेस। देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि जो भी एविडेंस ऑडिटर को मिलते हैं वो ज़्यादातर क्या होता है, परसुएसिव होते हैं रादर देन कंक्लूसिव। इसका मतलब क्या होता है, कि ऑडिटर उन कागज़ को देख के, पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को देख के बिलीव कर रहा है, ठीक है। परसुएसिव का मतलब क्या हो गया कि आप बिलीव कर रहे हो कि हाँ सही होंगे, लेकिन कंक्लूसिव का मतलब क्या है कि आपने खुद तो जाके चेक नहीं करा एक तरीके से कि यार इसने उस वक्त बेचा होगा गुड्स को तो मैं जाके चेक करूँ, तो आप पास में तो जा नहीं सकते। आपने पर्टिकुलर क्या देख लिया, इनवॉइस देख लिया, इनवॉइस देख के आपने यकीन कर लिया कि सामने वाली पार्टी ने ये गुड्स बेचा है, लेकिन उसमें क्या हो सकता है, कुछ जालसाजी भी हो सकती है, कुछ फ्रॉड भी हो सकता है, लेकिन वो आपको नहीं पता। तो जनरली वो क्या कर रहा है, बिलीव कर रहा है डॉक्यूमेंट देख के, तो वो कंक्लूसिव एविडेंस उसको नहीं पता। यहाँ पे जैसे एक एग्जाम्पल दे दिया, for example an architect certificate of valuation for a newly constructed building of a client may not be conclusive evidence of the correct value building. देखिए अब ऑडिटर क्या देख रहा है, बिल्डिंग की वैल्यू चेक करना चाहता है, एक नई कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग है, तो उस केस में जो क्लाइंट है ना, मतलब कंपनी जिसकी बिल्डिंग है, उसने क्या कर दिया, आर्किटेक्ट के सर्टिफिकेट का सर्टिफिकेट प्रोवाइड करा दिया, उसका वैल्यूएशन दिखा दिया और देखिए ये बिल्डिंग की वैल्यूएशन है। तो ज़रूरी नहीं है ऑडिटर सेटिस्फाई हो पाए, लेकिन ऑडिटर क्या करेगा, इसके बेसिस पे ही देखेगा, क्योंकि आपको पता है कि ऑडिटर को डॉक्यूमेंट दिख ही रहे हैं जो कि आर्किटेक्ट ने सर्टिफाई किए हुए हैं। अब क्या पता आर्किटेक्ट ने पैसे खाए हों किससे, क्लाइंट से, और उसके बेसिस पे वैल्यू कर रखा हो, कम पे वैल्यू कर रखा हो बिल्डिंग को, ज़्यादा पे वैल्यू कर रखा हो, जैसे भी बिजनेस की नीड है उसके अकॉर्डिंग उसने वैल्यू कर रखा है। तो कभी-कभी क्या है, इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रॉपर नहीं मिल पाती और कंक्लूसिव एविडेंस नहीं मिल पाते हैं। क्या मिल पाते हैं, परसुएसिव मिल पाते हैं, यानी जिन पे हमें बिलीव करना पड़ जाता है, क्योंकि डॉक्यूमेंट है, हमें बिलीव करना पड़ेगा। बेस्ड ऑन एस्टिमेट्स, ये बोल रहा है कि Accounting प्रोसेस का जो भी पार्ट है वो इनहेरेंट है, estimate are an inherent part of the accounting process. तो जब भी Accounting प्रोसेस होगी उसमें एस्टिमेट तो करने ही पड़ते हैं। आपको पता है कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स की जैसे हम बात करते हैं, वैसे ही हम ये बोलते हैं कि अगर हमने बिजनेस खरीदा किसका और गुडविल को वैल्यू करा और उसके बेसिस पे हम क्या बोलते हैं, गुडविल आने वाले पाँच साल में राइट ऑफ होगी, ऐसे बोलते हैं। तो वो एक तरीके से इम्पेयरमेंट टेस्ट कर रहे हो, तो वो आप एस्टिमेटेड कर रहे हो। तो जब एस्टिमेटेड बेसिस पे आप provision for doubtful debts create करोगे या गुडविल के रिटर्न ऑफ का पार्ट बोलोगे या अमोर्टाइजेशन का पार्ट बोलोगे, तो कभी-कभी वो एग्जैक्ट मैच नहीं कर पाएगा। और ऑडिटर तो क्या करेगा फिर उसी के बेसिस पे, यानी जो भी उसके पास बुक्स ऑफ अकाउंट के रिकॉर्ड दे रखे हैं, डॉक्यूमेंट दे रखे हैं, उसी के बेसिस पे Accounting कर पाएगा। तो एग्जैक्टनेस नहीं पता चल पाती, यहाँ पे बोल रहा है। Estimates are an inherent part of accounting process and no one including auditors can foresee the outcome of uncertainties. Estimate range from the allowance for doubtful accounts and an inventory obsolescence reserve to impairment test of fixed assets and goodwill. तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि एक तरीके से एस्टिमेटेड रेंज कहाँ आती है, डाउटफुल अकाउंट से रिलेटेड अलाउंस, मतलब प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स की बात कर रहा है generally, and an inventory obsolescence reserve to impairment test of fixed assets and goodwill. और ये बोल रहा है कि जैसे स्टॉक ऑब्सोलीट हो जाता है, आउट ऑफ फैशन हो जाता है, तो उससे रिलेटेड आपने रिजर्व बनाया हुआ है, प्रोविजन बनाया हुआ है। उसी तरीके से फिक्स असेट्स और गुडविल से रिलेटेड इंपेयरमेंट टेस्ट कर रखा है कि किस तरीके से वो डेप्रिशिएट होगी या गुडविल कैसे अमोर्टाइज होगी। And audit can not add exactness and certainty to financial statement when these factors do not एग्जिट। तो ये बोल रहा है कि अगर ये फैक्टर एग्जिट नहीं होते हैं तो वो एग्जैक्ट अमाउंट पता नहीं कर कर सकता या फाइनेंशियल स्टेटमेंट की सर्टेनिटी पता नहीं कर सकता। लास्ट में आपको बोल दिया based on the information provided by the management. ये बोला जो भी ऑडिट ओपिनियन होती है, जो भी मैनेजमेंट ने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है उसके बेसिस पे होती है। Hence outsiders can not fully rely on the auditors report, क्योंकि उसको क्या लगेगा, जो भी आउटसाइडर मतलब क्या हो गया, जो भी शेयर होल्डर लग गया या जो भी बैंक हो गया, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, जो भी सप्लायर हो गया, अगर वो ऑडिटेड बैलेंस शीट देखेगा तो उसे क्या लगेगा, यार ऑडिटर भी तो इन्फ्लुएंस हो सकता है, क्योंकि मैनेजमेंट ने जो इन्फॉर्मेशन दी है या फाइनेंशियल स्टेटमेंट दे रखे हैं उसी के बेसिस पे ऑडिटर ने वेरीफाई किया है, तो क्या पता वो इन्फॉर्मेशन भी सही नहीं हो। ठीक है, तो इस बेसिस पे कभी-कभी आउटसाइडर रिलाई नहीं कर पाता। अब देखिए यहाँ पे जो डिफरेंस का पार्ट है Auditing का और इन्वेस्टिगेशन का, वो मैं अगली वीडियो में कवर करा दूंगा क्योंकि इतना ज़्यादा पार्ट नहीं है। ये वीडियो के एंड में कवर कराऊंगा क्योंकि मेरे को जो कवर कराना है वो मेन पार्ट क्या कवर कराना है, स्टैट्यूटरी ऑडिट का, और इनसे रिलेटेड सेक्शन 139 से 148। 138 इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो इंटरनल ऑडिट का है, उसको अलग से कवर करूंगा। तो देखिए जैसे अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर का पार्ट आ गया, फिर देखिए टेन्योर ऑफ ऑडिटर का पार्ट आ गया, फिर उसके बाद आपका आ रहा है ये रहा अपॉइंटमेंट ऑफ फर्स्ट ऑडिटर का पार्ट आ गया, जो कि एक के किसके केस में है, for other than government company और फॉर गवर्नमेंट कंपनी। इसी तरीके से कैजुअल वैकेंसी का पार्ट आ गया गवर्नमेंट कंपनी के लिए, अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज के लिए। फिर देखिए रिटायरिंग ऑडिटर का रीअपॉइंटमेंट का पार्ट आ गया। इस तरीके से मैंने सेक्शन कवर कर रखे हैं। Removal, resignation of auditor and giving of special notice, section 140 का पार्ट आ गया। तो इस तरीके से आपके आगे पार्ट आते जाएंगे जो कि अगली वीडियोज़ में कवर हो जाएंगे। अब अगली वीडियो में कितना कंटेंट कवर होता है, मेरे हिसाब से तो ये जितना भी पार्ट है 148 तक का, ये आपका दो वीडियो में कवर हो पाएगा। तो अभी तो मैंने आपको मेन बेसिक कवर करा दिया Accounting Auditing का, और आगे जो पार्ट आएगा वो एक तरीके से क्या आएगा, ऑडिटर से रिलेटेड प्रोविजन का पार्ट और ऑडिट से रिलेटेड प्रोविजंस के पार्ट आ जाएंगे। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।